अब जीएसटी का हमारा जो लास्ट टॉपिक है ऑफेंस, पेनल्टीज एंड पनिशमेंट, आप प्रोसिक्यूशन भी लिख सकते हो। डन। चलो आ, ये टॉपिक स्टार्ट होने के पहले थोड़ा इसका बेसिक आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ और बेसिक होने के बाद जो है हम ये टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आ, पहले तो मुझे बता बताइए पहले तो मुझे बताइए कि यहाँ पे किसने किसने ये टॉपिक पढ़ा है, ऑफेंसेस, पेनल्टीज और प्रोसिक्यूशन। यस, किसने पढ़ा है किसने नहीं पढ़ा है बताओ फटाफट। नहीं पढ़ा, और बाकी पढ़ा है? No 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 no. <laughs> कोई कह रहा है कि सर मैं आपके चार्ट के अलावा और कुछ नहीं पढ़ने वाला हूँ, नालायक। <laughs> ओके चलो देखिए यहाँ पे ऑफेंसेस, पेनल्टीज एंड पनिशमेंट, यहाँ जैसे आपको याद होगा तो हमने डिपार्टमेंट की पावर दो पार्ट में डिवाइड की थी। ओके देखिए डिपार्टमेंट की पावर हमने दो पार्ट में डिवाइड की थी, एक एडमिनिस्ट्रेटिव पावर और एक इन्वेस्टिगेटिव पावर। आपको पहले वाला चार्ट, असेसमेंट ऑडिट वाला चार्ट याद होगा। और क्या करना, एक जैसे ही हमारा ये जीएसटी का चार्ट बुक का REVISION हो जाए तो चार्ट बुक एक बार फिर से अच्छे से पढ़ लेना। ये चार्ट बुक पे फ्रिक्वेंट REVISION लो, क्योंकि आप ITC, supply, time of supply, value of supply ये मैनेज कर लोगे, लेकिन ये आखिरी वाले टॉपिक जो अभी हमारे रिवाइज हुए अभी अभी और चार्ट बुक से मैंने आपको इजी करके दिया है, तो ये चार्ट बुक टारगेट रखना हर दस या पंद्रह दिन में एक बार पूरा चार्ट बुक खत्म करना है आपको पढ़ के। ओके तो मजा आएगा। और जहां आपको दिक्कत जा रही है वहां थोड़ा एनालिसिस करना, वहां थोड़ा ओके एक बार रेगुलर बुक देख लेना, ओके उसको अच्छे से समझने के लिए क्वेश्चन देख लेना उसको अच्छे से समझने के लिए, ठीक है। अब देखो हमने एडमिनिस्ट्रेटिव पावर में असेसमेंट और ऑडिट देखा था और एक्सेस टू द प्रीमाइसेस देखा था अगर आपको याद होगा। और इन्वेस्टिगेशन पावर में हमने जो देखा था वो यहाँ पे इंस्पेक्शन, सर्च, ओके और अरेस्ट, ये देखा था इन्वेस्टिगेटिव पावर में। तो जब थोड़ा आपको याद दिला दूं, असेसमेंट में हमने क्या देखा था, अगर रजिस्टर पर्सन और अनरजिस्टर्ड पर्सन, रजिस्टर पर्सन होगा तो रिटर्न दे रहा है, रिटर्न नहीं दे रहा है। अगर रिटर्न दे रहा है तो उसका सेल्फ असेसमेंट या प्रोविजनल असेसमेंट होगा और उसका स्क्रूटिनी या समरी होगा। स्क्रूटिनी असेसमेंट सेक्शन इकसठ में या चौंसठ में समरी असेसमेंट। अब दूसरा बेटा अगर आ, वो रिटर्न नहीं दे रहा है तो base judgement assessment under section sixty two होगा। और अगर वो यहाँ पे रजिस्टर्ड नहीं, रजिस्टर्ड पर्सन ही नहीं है और वो सप्लाई कर रहा है जो जीएसटी में liable to payment of tax है, तो उसका भी बेस जजमेंट असेसमेंट होगा। ये चार्ट याद आ रहा है आप सभी को? मुझे रिप्लाई चाहिए, ये चार्ट याद आ रहा है आप सभी को?
यस, पूरा डिस्कशन अभी तो हुआ है बेटा, अभी के अभी तो मत बोलो। फिर ऑडिट हमने देखा, ऑडिट आपका सेक्शन 65 में या 66 में या फिर 35 में होगा। ओके, तो यहाँ पे 35, अ, जिसका मई 22 एग्जामिनेशन है उनके लिए अप्लीकेबल नहीं होगा, इट्स ओमिटेड। ओके, तो आपका ऑडिट हुआ होगा डिपार्टमेंटल ऑडिट या स्पेशल ऑडिट या general access inquiry to the premises section 71 में हुआ होगा। नेक्स्ट इन्वेस्टिगेटिव पावर आपने, अ, अ, मतलब ऑफिसर ने यूज की होगी, क्यों? क्योंकि उसको ढूंढ के निकालना है कुछ, तो सेक्शन 67(1 में प्लेस ऑफ बिजनेस का इंस्पेक्शन हुआ होगा, या 67(2 में सर्च और सीजर का पावर दिया गया है, तो सर्च और सीजर किया गया होगा प्लेस ऑफ बिजनेस का इंस्पेक्शन किया होगा या सर्च एंड सीजर किया होगा। 68 में inspection in transit with related to e-way bill, उसका इंस्पेक्शन इन ट्रांजिट हुआ होगा, या फिर यहाँ पे अरेस्ट हुई, सेक्शन 69 में अरेस्ट हुई होगी। ओके, और 72 में ऑफिसर ने उसको असिस्ट किया होगा अरेस्ट के लिए। तो सर होगा क्या? ओके, अब आपका एक बेसिक सवाल होता है कि हो क्या होगा सर, अब बताओ क्या होगा। अब आपको थोड़ा एक फ्लो में लेके जाता हूँ। आप रजिस्टर्ड पर्सन हो और एक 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 केस लेते हैं। पहला बंदा आया, रजिस्टर्ड है, रिटर्न देता है, सेल्फ असेसमेंट किया या प्रोविजनल असेसमेंट किया, तो क्या होगा कि ये बंदा जो रिटर्न दे रहे हैं उसकी 61 में स्क्रूटिनी होगी, स्क्रूटिनी ऑफ द रिटर्न होगा। स्क्रूटिनी में डिस्क्रिपेंसीज मिली तो तीन बातें होगी। आइदर वो डिस्क्रिपेंसीज जो है उसका उसने रिप्लाई दे दिया, ऑफिसर सेटिस्फाइड हो गया। याद करो वो चार्ट, आपके पास चार्ट बुक होगी तो जाओ असेसमेंट और ऑडिट में जाओ आ, वहां पे, और वहां देखो मैं जो बह रहा हूँ। अगर स्क्रूटिनी हुआ उसका, तो स्क्रूटिनी हुआ तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे डिस्क्रिपेंसीज होगी तो वो एक्सेप्ट कर लेगा, और वो एक्सेप्ट करने के बाद ध्यान सुनेगा, वो एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे सॉरी डिस्क्रिपेंसीज होगी तो वो रिप्लाई देगा, ऑफिसर सेटिस्फाई हो गया तो कोई एक्शन नहीं। अगर डिस्क्रिपेंसीज होगी उसने एक्सेप्ट कर लिया तो अच्छी बात है, अगर उसने एक्सेप्ट नहीं, नहीं किया या करेक्ट नहीं किया तो वो केस में यहाँ ऑफिसर ऑडिट भी करवा सकता है, यहाँ ऑफिसर उसका इंस्पेक्शन भी करवा सकता है, और यहाँ ऑफिसर 73 74 की केस भी लगा सकता है, यानी स्क्रूटिनी से 73 74 की केस भी आ सकती है। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट बेस जजमेंट असेसमेंट हुआ होगा, आप रजिस्टर्ड हो पर रिटर्न नहीं दे रहे हो तो बेस जजमेंट असेसमेंट हुआ कैसे, तो आपको 46 की नोटिस गई होगी, 46 की नोटिस जाने के बाद 15 दिन में आपने रिटर्न नहीं दिए तो ऑफिसर बेस जजमेंट असेसमेंट कर देगा। अब देखो बेस जजमेंट असेसमेंट का नोटिस और ऑर्डर इसी सेक्शन में, यानी यहां से आप 73 74 का रास्ता नहीं यूज करोगे कि भाई 73 में जाके नोटिस दे रहे हो या 74 में जाके नोटिस दे रहे हो, डिमांड और रिकवरी नहीं। ओके, नोटिस भी यहाँ ऑर्डर भी यहाँ, पर अब थोड़ा मैं जो कहना चाहूंगा वो पॉइंट समझना। सेक्शन 62 में नोटिस और बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर दे दिया, पर 30 दिन के अंदर आप रिटर्न दे देते हो तो वो base judgement assessment order withdraw हो जाती है। अब आपकी आपकी base judgement assessment order withdraw होगी क्योंकि आपने रिटर्न दे दी। हाँ, आपने वो रिटर्न देने के बाद, क्योंकि अब आप रिटर्न दे दिए तो इधर आ गए, यानी 62 से अब आप इधर आ गए नॉर्मल में फाइलिंग ऑफ रिटर्न, और बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर विड्रॉ होगी। तो 62 से आप इधर शिफ्ट हो गए और इधर शिफ्ट हो गए, इसके बाद ऑफिसर 61 में स्क्रूटिनी कर सकता है जो आपने रिटर्न दिए उसकी, और स्क्रूटिनी में अगर प्रॉब्लम जाती है तो उसके बाद ऑडिट भी हो सकता है और उसके बाद यहाँ पे 73 74 भी यूज हो सकता है। मेरा ये वाला पॉइंट समझा क्या आपको? मैंने ये जो पॉइंट 62 से इधर आ गए और बाद में स्क्रूटिनी और फिर ऑडिट और 73 74, ये वाला पॉइंट समझा क्या? यस और नो प्लीज बताइए बेटा। यस, हाँ, अगर मतलब बेस जजमेंट हो, पहले तो क्या हो गया, बेस जजमेंट हो गया उसका, और बेस जजमेंट असेसमेंट में नोटिस भी गई, ऑर्डर भी आ गया, पर वो ऑर्डर ऑटोमेटिक विड्रॉ हो जाएगी और फिर आप नॉर्मल रिटर्न में आ जाओगे, 30 दिन में रिटर्न दे दिए तो, और फिर ये वाला फ्लो चलेगा पूरा, ठीक है। 63, 63 में अगर आपका बेस जजमेंट होता है तो 63 में बेस जजमेंट होता है तो कोई विड्रॉल ऑर्डर नहीं, वही नोटिस है और वही ऑर्डर है, ओके, कोई 73 74 में नहीं जाएगा। मतलब ये मत समझना कि ऑलवेज नोटिस और ऑर्डर 73 74 में ही आती है, नहीं। ओके, नोटिस और ऑर्डर 73 74 में तो ठीक है, वो तो ओके ऑडिट के थ्रू स्क्रूटिनी के थ्रू हम 73 74 में जाएंगे, वहां तो ठीक है, लेकिन कभी-कभी जो है कुछ नोटिसेस और ऑर्डर इटसेल्फ सेक्शन में कवर होती है, 73 74 का रिकोर्स नहीं यूज करती है, मतलब 62 की अपनी नोटिस अपनी ऑर्डर है, 63 की अपनी नोटिस अपनी ऑर्डर है। उसके बाद में ऑडिट, डिपार्टमेंटल ऑडिट हुआ या स्पेशल ऑडिट हुआ और टैक्स अवॉइडेंस या आईटीसी का डिस्क्रिपेंसीज मिला, तो वो केस में वो 73 74 में ऑडिट अगर होता है तो वो, अ, जो भी डिस्क्रिपेंसीज होती है वो 73 74 में ही डालते हैं और वो केस 73 74 के रूट के थ्रू चलाते हैं, ठीक है। Access to premises general access होता है। हाँ, इंस्पेक्शन में ध्यान सुनिएगा, इंस्पेक्शन हुआ प्लेस ऑफ बिजनेस का, या यहाँ पे अब मैं जो कहने जा रहा हूँ ध्यान सुनना, प्लेस ऑफ बिजनेस का इंस्पेक्शन हुआ या सर्च सीजर हुआ तो वो सिचुएशन में आ, आ, यहाँ पे प्रोसीडिंग जो है 73 74 की चलाई जाएगी और अदर प्रोसीडिंग भी होगी जो मैं आपको अभी पढ़ा होगा। अगर इन ट्रांजिट इंस्पेक्शन होता है तो वो केस में ट्रांजिट के लिए आपको पनिश करने के लिए, ट्रांजिट में गुड्स मिला और ई वे बिल नहीं बनाया गया या आपके इनवॉइसेस नहीं मिले, तो आपको पनिश करने के लिए ट्रांजिट ऑफ गुड्स में स्पेशल सेक्शन है 129 और आपको पूरा 129 के थ्रू हैंडल किया जाएगा, ये बात ध्यान रखना। ओके, 129 के थ्रू हैंडल किया जाएगा। इसको मैं थोड़ा और आगे एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि आपको अगर ये चैप्टर का फ्लो समझ में आ गया ना तो ये चैप्टर बहुत ईजी है। स्टूडेंट्स को सिर्फ इसका फ्लो नहीं समझ में आता है, ये फ्लो मैं आपको अरेंज करके दूंगा। तो ट्रांजिट के लिए इंस्पेक्शन हो जाता है तो 129 सीधा आपके अगेंस्ट में एक्शन ले लेता है, और अरेस्ट वगैरह होगा तो ठीक है, वो तो अरेस्ट हो गया तो कोई इश्यू नहीं है। अब देखो, अब ये ऊपर आइदर असेसमेंट हुए होंगे, ऑडिट हुए होंगे, एक्सेस हुआ होगा, इंस्पेक्शन हुआ होगा, ट्रांजिट इंस्पेक्शन हुआ होगा, ये सारी चीजें आपके अगेंस्ट में हुई, स्क्रूटिनी असेसमेंट हुआ होगा। अब adjudication proceeding by proper officer, officer आगे कैसे बढ़ेगा अगर उसको ये सब करने के बाद पता चला कि आपने टैक्स नहीं दिया है, आपने कंप्लायंसेस सही नहीं किए, आपने इनवॉइसेस सही नहीं दिया, आपने फेक इनवॉइसेस दिए, दुनिया भर की चीजें उनको पता चली, तो वो करेंगे क्या? तो एडजुडिकेशन कैसा करेंगे? अब वही तो हमें देखना है, एडजुडिकेशन कैसा करेंगे। एक तो वो यहाँ पे प्रोसीडिंग 73 74 की चलाएंगे और 76 एक्सेस कलेक्शन आपको याद होगा, तो 73 74 की प्रोसीडिंग जनरली स्क्रूटिनी असेसमेंट से आता है तो वहां चलाएंगे, या ऑडिट के थ्रू आता है तो वहां चलाएंगे, या डायरेक्ट भी चला सकते हैं प्रोसीडिंग। तो बस ये देखना है कि वो प्रोसीडिंग कैसे चलाएंगे हमारे अगेंस्ट में। ओके, तो 73 74 की प्रोसीडिंग चलाएंगे।
अगर उन्होंने 73 74 की प्रोसीडिंग चलाई, सुनिए 73 74 की प्रोसीडिंग चलाई, तो इसके जस्ट मिनट बेटा, हम्म, 73 74 की प्रोसीडिंग चलाई तो ये केस में आपका जो भी टैक्स है आपको 73 में दे देना है, 74 में दे देना है। अब वो फ्लो याद करो, इतना जबरदस्त फ्लो है ना। और मुझे याद है एक स्टूडेंट ने ये जो चार्ट बुक है, चार्ट बुक को ऐसे 6-7 ड्राइंग शीट लेके ऐसा पूरा फ्लो अरेंज किया था। यानी आपको यहां तक आना है, यहां तक आना है तो ऐसा कितना इतना जबरदस्त flow, assessment, assessment, audit, excess, ये इन्वेस्टिगेशन पावर, फिर 73 74 का पूरा जो मैंने चार्ट बना के दिया यहाँ अटैच किया, उसने खुद बनाया था, खुद लिखा था। उसका बॉस, वो मैं आपको कहूँगा सिर्फ एग्जाम के लिए नहीं, फ्यूचर में लाइफ में भी वो जीएसटी कभी नहीं भूलेगा कि 73 74 इधर अटैच किया, ओके ऑफेंस पनिशमेंट इधर अटैच किया, फिर इसके नीचे अपील को अटैच किया, अपील रिवीजन की भाई ये हर सेक्शन में ऑर्डर आ गई, ओके हर सेक्शन में ऑर्डर आने के बाद अपील कैसे जाएगा और रिवीजन कैसे जाएगा। और उसने कुछ 4-5 ड्रॉइंग शीट करके पूरा ये चार्ट बुक एक इसमें ले लिया था, खुद ड्रॉ कर करके। Really one of the best chart, वो मैं उसने फोटो दिया था मेरे पास और बना, मैंने उसको कहा था कभी लाइफ में वो चार्ट भेजना जैसे मैंने आपको बताया था, बॉस बनाना जिंदगी में नहीं भूलोगे आप, जीएसटी आपका one of the favourite subject बन जाएगा। ओके टाइम मिले तो जरूर करना बेटा, ठीक है। तो ये पूरा फ्लो मजा आता है, समझ में आता है आपको। तो चलिए यहाँ पे अगर आप यहाँ आ जाओ, हाँ, तो अब 73 73 में अगर उसने केस लगाया होगा स्क्रूटिनी में वो सब करने के बाद, तो ऐसे सिचुएशन में बेटा यहाँ पे आ, दो टू इयर्स नाइन मंथ में नोटिस देना, तीन साल में ऑर्डर फिक्स करना, उसके बाद में वॉलंटरी पेमेंट कर देना, वॉलंटरी पेमेंट तो कोई पेनल्टी नहीं, नोटिस आने के तीस दिन में पेमेंट किया तो कोई पेनल्टी नहीं अगर 73 का केस होगा। लेकिन ऑर्डर आ गई, समझ लो ऑर्डर आ गई तो वो केस में दस परसेंट या सॉरी बेटा दो मिनट, एक मिनट, इंटरनेट कनेक्शन गया, यस, तो ऑर्डर आ गया बेटा, तो ऑर्डर अगर आ गया तो 10% या 10,000 विच इज हायर लगेगा। 74, 74 में यहाँ पे चार साल छह महीने तक नोटिस, पा, पांच साल में demand order from annual return, उसके बाद में वॉलंटरी पेमेंट किया तो 15% पेनल्टी, नोटिस के 30 दिन में किया तो 25% पेनल्टी, या डिमांड ऑर्डर के 30 दिन में किया तो वो सिचुएशन में यहाँ पे 50% का पेनल्टी, नहीं तो 100% पेनल्टी। ये 74 की प्रोसीडिंग। 76 में एक्सेस कलेक्शन। लेकिन आपको ये बात बताओ क्या, आ, आपको 74, 73, 74 में इंटरेस्ट लग जाएगा और पेनल्टी देनी पड़ेगी। अब 73 74 अपनी पेनल्टी खुद ही लगा देता है, यानी अगर इसमें प्रोसीडिंग आ गई तो इसकी पेनल्टी इसमें ही लग जाती है, इसमें ही लग जाती है। और लॉ क्या कहता है, अगर आपको याद होगा तो लॉ ये कहता है कि अगर आपने 73 74 की पेनल्टी दी, दे दी तो proceeding deemed to be concluded, वो वर्ड ऐड करो, याद करो वो proceeding deemed to be concluded, मतलब आपके अगेंस्ट में कोई भी एक्शन नहीं ली जाएगी, प्लस आपके साथ जो लोग इन्वॉल्व थे, ओके ट्रांसपोर्टर, वेयरहाउस कीपर या बायर, उनके अगेंस्ट में भी कोई एक्शन नहीं ली जाएगी एक्सेप्ट 132। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
एक्सेप्ट 132। यहां तक अच्छे से समझ में आ रहा है बेटा? प्लीज रिप्लाई। यहां तक अच्छे से समझ में आ रहा है? प्लीज रिप्लाई। ठीक है, ठीक है। तो अब एक 132 को छोड़ के बाकी सब प्रोसीडिंग कंक्लूड कर देंगे। और यहां तो ऐसा भी दिया, अगर सेक्शन 75 आप पढ़ते हो, सेक्शन 75 में दिया है कि अगर आपने इस प्रोसीडिंग में पेनल्टी दे दी तो बाकी कोई भी सेक्शन में पेनल्टी नहीं लगती है। ये तो बड़े इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट मैं आपको कह रहा हूं। इस 73 74 की वो जो भी पेनल्टी है, 15%, 25%, 50%, 100% या 10%, आपने जो पेनल्टी दे दी तो इस, इस एक्ट में कहीं पे भी आपको पेनल्टी नहीं लगेगी। Proceeding deem to be concluded होगी, यानी नो पेनल्टी। सुनिए, okay, no penalty, sorry, okay, no penalty, no confiscation, और अदर पर्सन भी इन्वॉल्व हो गए तो उनको भी बेनिफिट मिल जाएगा। तो ये तीन बड़े इंपॉर्टेंट बेनिफिट मिल जाते हैं सेक्शन 130 को छोड़ के। अब सेक्शन 132 को छोड़ के मतलब क्या बेटा? 132 को छोड़ के मतलब 132 में ऐसा क्या है? तो 132 में क्रिमिनल प्रोसीडिंग है, यानी आपको प्रोसिक्यूशन किया जाता है, इंप्रिजनमेंट, आपको अरेस्ट करके आपको जेल में डाला जा सकता है। तो मतलब ये क्या है कि 73 74 आपको सबसे बचाएगा, सबसे बचाएगा, पर अरेस्ट से नहीं बचाएगा। यानी अगर आप सेक्शन 132 के ऑफेंसेस में आते हो, 132 बड़ा इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 132 के ऑफेंस में आते हो और आपने कुछ अमाउंट से, यानी 2 करोड़ से ज्यादा वगैरह जो आपने अगर यहाँ पे उनके स्लैब दिए, मैं स्लैब पढ़ाऊंगा, ओके, यहाँ पे जैसे आप नीचे चार्ट में आते हो तो ये स्लैब दी है आपने, एक करोड़ के 2 करोड़ के बीच में तो कितनी जेल हो सकती है, 2 से 5 के बीच में, और 5 करोड़ के ऊपर कितनी जेल हो सकती है, ये सब स्लैब पड़ा होगा आपको। अगर 132 के इसमें आ जाते हो तो बेटा उससे कोई नहीं बचा पाएगा, उससे भगवान भी नहीं बचा पाएगा अगर वो स्लैब में आप फ्रॉड कर देते हो, कि इवन दो प्रोसीडिंग 73 74 की है। तो 132 में हम देखेंगे आगे। फिर अगर आपको प्रोसिक्यूशन किया जा रहा है तो हर चाहता, हर आदमी चाहता है कि अगर उसको जेल में डाला जा रहा है तो कॉग्नाइजेंस हो जाए, बेल मिल जाए। कॉग्नाइजेंस ऑफ ऑफेंस मतलब कौन से ऑफेंस बेलेबल है, कौन से ऑफेंस नॉन बेलेबल है। ओके, कॉग्नाइजेबल, कॉग्नाइजेबल मतलब नॉन बेलेबल और नॉन कॉग्नाइजेबल मतलब बेलेबल। मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा इसको। तो कौन से हम बेल कहाँ ले सकते हैं, कहाँ नहीं ले सकते हैं, क्या हमारी अरेस्ट को हम रोक सकते हैं क्या, कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस, कुछ पैसा देकर, पैसा देकर गवर्नमेंट को पैसा, अरेस्ट मत कर भाई, कुछ भी कर, अरेस्ट मत कर। तो ये जो है cognizance of offence, compounding of offence, ये इससे कनेक्टेड है। ओके, तो यहाँ पे अगर अरेस्ट हो जाती है सेक्शन 132 से, फिर आगे की सीरीज चालू होती है। ओके, तो ये क्रिमिनल ऑफेंस है। यहां तक समझा? यस बोलो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। यहां तक समझा? यस बोलो, फिर आगे बढ़ता हूँ। Very good, very good, done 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 done. Okay, चलिए, ये तो बेटा 73 74 की प्रोसीडिंग हुई तो क्या होगा? अब समझ लो 73 डिपार्टमेंट एडजुडिकेट कर रहा है, पर आपकी प्रोसीडिंग वो 73 74 में नहीं ले रहा है, आपकी प्रोसीडिंग वो अदर इसमें ले रहा है। सर अदर इसमें हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है अदर इसमें, जरूरी थोड़ी कि 73 74 से ही जाऊंगा मैं। ओके, जैसा बेस जजमेंट कर दिया मैंने, 62 का बेस जजमेंट है और ऑर्डर समझ लो विड्रॉ नहीं हुई क्योंकि आपने 30 दिन में रिटर्न नहीं दिए, तो बेस जजमेंट तो ये तो ये 62 का बेस जजमेंट करने के लिए मैं 73 74 में जा ही नहीं सकता, यही नोटिस है ही ऑर्डर। ओके, तो प्रोसीडिंग यही होगी, या 63 में ओके बेस जजमेंट प्रोसीडिंग यही होगी, या फिर मैं आगे बताऊंगा सेक्शन 129 130, ओके इसमें भी ओके वही नोटिस वही ऑर्डर। ओके, इन शॉर्ट अगर आपकी प्रोसीडिंग 62 में हुई होगी, 63 में हुई होगी, समरी असेसमेंट 64 में हुआ होगा, या फिर यहाँ पे offences proceeding not covered in anywhere, मतलब कोई भी ऐसी प्रोसीडिंग जो 62, 63, 64, 73, 74, 129, 130, ओके, इसमें कवर, क्योंकि 129, 130 के अलग प्रोसीडिंग है, तो समझ लो कि कोई भी ऐसी ऑर्डर आई होगी जो 62 की है बेस जजमेंट, 63 की है और 64 की बेस जजमेंट समरी असेसमेंट है, या कोई भी इस एक्ट में ऑर्डर आई होगी जो इन सेक्शन में कवर नहीं है, क्योंकि इन सेक्शन में कवर है। 62 तो मैंने ले लिया, 63 भी मैंने ले लिया, यहाँ पे ले लिया, 64 भी यहाँ ले लिया, 73, 74 उधर चले जाएगा, 129, 130 की अपनी अलग प्रोसीडिंग है, ओके, ट्रांजिट में गुड्स और कॉन्फिस्केशन ऑफ गुड्स की अलग प्रोसीडिंग है। इन सिंपल मेरा आपको क्या कहना है यहाँ पे, ओके, तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे अब आगे देखो, यहाँ एक एक लाइन में कहो क्या 73, 74 की प्रोसीडिंग नहीं है और नोटिस ऑर्डर ये सब अलग सेक्शन में है, नोटिस ऑर्डर अलग सेक्शन में है। तो अब अब ऑफिसर आगे कैसा बढ़ता है देखिए बेटा, यहां तक समझा मैं क्या कह रहा हूं, बस इतना समझो 73, 74 की प्रोसीडिंग नहीं है, बाकी कोई भी प्रोसीडिंग यहां पे, ठीक है। तो अब ऑफिसर, अब ये चैप्टर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ऑफेंसेस, पेनल्टीज एंड प्रोसिक्यूशन, ठीक है। अब यहां दो प्रोसीडिंग ये चैप्टर में है, एक सिविल प्रोसीडिंग और दूसरा क्रिमिनल प्रोसीडिंग। ये क्रिमिनल यहां लिया है और सिविल प्रोसीडिंग मैंने यहां लिया है। सिविल प्रोसीडिंग मतलब पेनल्टी लगाना या गुड्स कॉन्फिस्केट करना, गुड्स सीज करना, उसको कहते हैं सिविल प्रोसीडिंग। यानी आपको धक्का नहीं लगाया, आपको अरेस्ट नहीं किया, बाकी जो हमें सिविल एक्शन लेनी है वो लेंगे। और क्रिमिनल मतलब आपको जेल के अंदर डाल रहे हैं, वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग। तो अब सिविल प्रोसीडिंग, तो इन शॉर्ट अब मैं थोड़ा समझाना चाहूंगा, 73, 74 होगा तो उसकी सिविल प्रोसीडिंग उसी सेक्शन में पेनल्टी लगा के 15%, 25%, 50% लगा के उन्होंने उनके ही सेक्शन में खत्म कर दिया है सिविल को। सिर्फ क्रिमिनल को जिंदा रखा है, क्रिमिनल को जिंदा रखा है मतलब 73, 74 होगा तो पेनल्टी वेनल्टी वही सेक्शन लगा देगा, लेकिन क्रिमिनल के लिए 132 में आना पड़ेगा। लेकिन ऐसी कोई भी नोटिस और ऑर्डर है जो 73, 74 के थ्रू नहीं है, बेस जजमेंट वाले वगैरह है, समरी असेसमेंट है, उसकी सिविल प्रोसीडिंग मतलब वो केस में पेनल्टी कौन से सेक्शन में जाएंगे तो वो इसमें 122 के सेक्शन में आएंगे। सेक्शन 122, 123, 124, ये 125 अब मैं पढ़ाने वाला हूँ। ओके, वहां आएंगे, गुड्स को कॉन्फिस्केट करेंगे, ओके, सीज करेंगे, और यहां पे भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग रहेगी, यानी क्रिमिनल प्रोसीडिंग तो दोनों केस में है। ये समझा क्या पॉइंट? ओके, अच्छे से समझा क्या कि हम ये चैप्टर ऑफेंस और प्रोसिक्यूशन में कैसे आ रहा है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट का ये क्वेश्चन रहता है और जिन्होंने सच में पढ़ा है कि यार 73, 74 में भी पेनल्टी है, इधर भी पेनल्टी है, कब कौन सी पेनल्टी लगाना। ओके, ये क्लियरली समझा क्या आपको? ये क्लियरली समझा क्या आपको?
वेरी गुड। तो अब आप समझ गए होंगे कि 122 की पेनल्टी कब लगती है। हम्म, तो चलिए, अगर आप इस प्रोसीडिंग के थ्रू आए होगे जो 73 74 की नहीं है, तो पेनल्टी सेक्शन 122 में लगाई जाती है। पेनल्टी फॉर स्पेसिफाइड ऑफेंसेस, जैसा टैक्सेबल पर्सन होगा, रजिस्टर्ड पर्सन होगा, एनी पर्सन होगा, तो 122 1, 122 2, 122 3 इस सेक्शन में पेनल्टी लगाई जाती है। उसके बाद में यहाँ पे 123, 124 ये एजेंस, कुछ एजेंसीज पे पेनल्टी लगाती है। ओके, उसके बाद में सेक्शन 125 ये जनरल पेनल्टी है, और 126 कि जब भी कोई ये सेक्शन में पेनल्टी लगाई जाए तो क्या आपने जनरल डिसिप्लिन्स फॉलो करने चाहिए, पेनल्टी लगाते वक्त ऑफिसर ने कौन से जनरल डिसिप्लिन्स फॉलो करने चाहिए, वो सेक्शन 126 में है। अगर थोड़ा आप ध्यान से पढ़ो तो सेक्शन भी याद हो जाएंगे। ये तो लास्ट टॉपिक के सेक्शन चार्ट से इतने मस्त याद हो जाएंगे ना, अगर आप थोड़ा अच्छे से पढ़ो तो। ओके, और अगर आपने वो 5-6 ड्राइंग शीट लेके एक पूरा चार्ट बुक एक चार्ट में खत्म किया ऐसा अरेंज करके, तो मजा आ जाएगा बॉस। ओके, यानी सब चीजें प्रॉपर लिंक हो जाएगी। तो ये जो है ये सिविल प्रोसीडिंग। अब मैं थोड़ा ये पॉइंट पे आता हूँ। दो एक्शन होती है, मैंने यहाँ, अरे यार यहाँ दो पार्ट की है। पहला पार्ट सिविल प्रोसीडिंग में action of action on person, person पे पेनल्टी लगाई जाती है और ये यहाँ पे, और एक्शन ऑन गुड्स, गुड्स पे गुड्स का क्या किया जाता है। इसलिए जब भी मैं कहता हूँ फ्रॉड करना पाप नहीं है, पकड़े जाना पाप है, क्योंकि आपके अगेंस्ट में पूरी बारात आने वाली है। बारात में इंटरेस्ट तो लग गया, अब हम पेनल्टीज भी लगाएंगे, हम आपके गुड्स को भी नहीं छोड़ेंगे, तो गुड्स पर क्या एक्शन होगी। तो थोड़ा अब मैं इधर आ जाता हूँ। सेक्शन 67(2 में अगर आपका डिटेंशन और सीजर हो गया होगा, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, सीजर, डिटेंशन और सीजर हो गया होगा, या सेक्शन 129 में, 129 कब लगता है बेटा? देखो सेक्शन 67(2 तब लगता है जब प्लेस ऑफ बिजनेस पर यहाँ पे सर्च किया गया और वो प्लेस ऑफ बिजनेस पर गुड्स मिले और उसको सीज कर लिया। और 129 कब लगता है? जब इन ट्रांजिट, सुनो, इन ट्रांजिट इंस्पेक्शन हुआ तो उसका पूरी प्रोसीडिंग 129 में चलती है और 129 में आपके गुड्स को सीज, पेनल्टी वगैरह लगाते हैं और बाद में वो कॉन्फिस्केट भी किया जा सकता है। ओके, यानी गुड्स आपके जो जब्ती होते हैं, प्लेस ऑफ बिजनेस पे गुड्स हो गए तो 67(2 सीज करेंगे, और अगर ट्रांजिट में मिले और डिस्क्रिपेंसीज मिले तो 129 के तहत वो जब्त किए जाएंगे, सीज किए जाएंगे और फिर 130 की कॉन्फिस्केशन ऑफ गुड्स की प्रोसीडिंग की जाएगी। ये पहले तो बताओ ये फ्लो समझा क्या आपको, ये फ्लो समझा के आपको प्लीज बताइए। वेरी गुड, थोड़ा इजी हुआ ये चैप्टर बेटा, ये चैप्टर इजी, क्योंकि ये चैप्टर आपको हार्ड जाता है पढ़ने के लिए, फ्लो समझ के थोड़ा इजी हो रहा है ये चैप्टर। इजी हो रहा होगा तो ई लिखिएगा।
Very good, very good, ये हुई ना बात। चलिए तो अब हम ये देखेंगे वन, अब ये पूरा फ्लो देखेंगे। 122 के सभी सेक्शन जो पेनल्टीज के हैं, यहाँ पे, अ, सीजर और कॉन्फिस्केशन के हैं, और फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग देखेंगे, फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग देखेंगे। चलो आ जाओ यहाँ पे, आ जाओ। 122 में पेनल्टीज, पहला सेक्शन लेता हूँ, section 122, penalty for offences on taxable person, registered person और एनी पर्सन। 122.1, उसमें सबसे पहले 122.1। अब सेक्शन 122.1 में 21 ऑफेंसेस दिए हैं, ध्यान सुनना, 21 ऑफेंसेस दिए हैं अगर आप लिस्ट पढ़ोगे तो, और उसके ऊपर पेनल्टी लगाई गई है सेक्शन 122.1 में। अब बेटा ये 21 ऑफेंसेस आपको अच्छे से रीड करना पड़ेगा, पर उसको आसान बनाने के लिए मैंने क्या किया, मैंने ऑफेंसेस को थोड़ा यहाँ पे प्रॉपरली क्लासीफाई किया और उसके ग्रुप बनाए। अगर इस ग्रुप में आप पढ़ते हो तो आपको याद रखना भी आसान होगा और कोई मेमोरी टेक्निक भी बना लेना, आप बना सके तो। तो देखो, अगर आपने सेक्शन 122 सबसेक्शन 1, ये याद रखना, सेक्शन 122 सबसेक्शन 1, आपने इनवॉइस और बिल, बिल से रिलेटेड कोई ऑफेंस किए, उन्होंने यहाँ पे 3 ऑफेंस नोटिफाई किए हैं और ये 3 ऑफेंसेस आप करते हो जिसमें इनवॉइस और बिल इन्वॉल्व है, ओके, तो ऐसे सिचुएशन में आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी। पहला, सप्लाई ऑफ गुड्स और services without issue of invoice, without issue of invoice. मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ कोई भी बीच में 73 74 नहीं लाएगा। मैं अगर 122 में हूं, मतलब ही ये समझ लेना कि प्रोसीडिंग 73 74 की नहीं हुई है, ओके, वो अदर प्रोसीडिंग के थ्रू हम पेनल्टी लगा रहे हैं। क्लियर? ओके, तो यहाँ पे आपने किसी ने भी ओके गुड सप्लाई कर दिया विदाउट इनवॉइस, या इश्यू ऑफ इनकरेक्ट और फॉल्स इनवॉइस, इनकरेक्ट या फॉल्स इनवॉइस इशू कर दिया, पहला ऑफेंस। ओके, दूसरा यानी डमी फेक इनवॉइसेस है, यानी ये उन लोगों के लिए जो डमी इनवॉइस, फेक इनवॉइस वगैरह गलत इनवॉइस इशू कर रहे हैं। दूसरा, issue of invoice bill without supply of goods. पहले और दूसरे में फर्क क्या है? पहले इसके इसमें सप्लाई कर दिया पर इनवॉइस ही नहीं दिया या इनकरेक्ट इनवॉइस दिया। दूसरे इसमें क्या, तो दूसरे इसमें जो है यहाँ पे इनवॉइस दे दिया, फेक इनवॉइस दे दिया पर सप्लाई नहीं किया। Okay, without supply of goods और service in violation of provision of this act. इस वर्ड को समझना। देखो मेरा एक बेसिक सवाल आपसे है, आप बताना मुझे, क्या हम इनवॉइस सप्लाई के पहले, गुड्स के रिमूवल के पहले इनवॉइस दे सकते हैं क्या? या सर्विस कंप्लीट या प्रोवाइड करने के पहले इनवॉइस दे सकता है क्या बाय लॉ? हाँ दे सकते हैं। यानी ऐसा सिचुएशन आ सकता है कि हमने इनवॉइस दे दिया पर सप्लाई अगले महीने में करने वाले हैं, क्योंकि लॉ क्या कहता है, इनवॉइस का चैप्टर याद है आपको, क्या कहता है कि you can issue the invoice on और बिफोर सप्लाई। ओके, तो आप दे सकते हो, उसमें कोई वो कोई फ्रॉड नहीं है, वो कोई ऑफेंस नहीं है, गुनाह नहीं है वो। लेकिन आपने इनवॉइस या बिल ऑफ सप्लाई दे दिया, ओके, गुड्स और सर्विस का बिना सप्लाई किए, जिसमें क्लियर इंटेंशन है, violation of provision of this act. देखो आप आज इनवॉइस दे रहे हो और फ्यूचर में गुड्स दोगे तो वो, वो गुनाह नहीं है, लेकिन जिसमें क्लियर इंटेंशन है कि देना ही नहीं है गुड्स और सर्विस को, फिर वो गुनाह हो गया, फिर वो गुनाह हो गया। Third, issue of invoice using registration number of another registered person. मतलब क्या, मैं पहले कह देता हूं, अगर आप सेक्शन 122 आपके बुक से पढ़ रहे होगे, मॉड्यूल से पढ़ रहे होगे या एक्ट से पढ़ रहे होगे तो सीक्वेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने ये जो है ग्रुप वाइज बनाया है, इनवॉइस से रिलेटेड, कलेक्शन से रिलेटेड, जो आपको याद करने आसानी होगी। इसलिए ये जो क्लॉजेस है, ये क्लॉजेस ओरिजिनल टेक्स्ट से कंपेयर मत करना, ओरिजिनल टेक्स्ट के क्लॉजेस अलग है, ये क्लॉजेस अलग है। ये मेरी रिक्वेस्ट है, आपको आसान बना के दिया है मैंने, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे अगर किसी के दूसरे का रजिस्ट्रेशन नंबर आपने हाईजैक कर लिया, ऐसा बहुत देखा गया कि भाई सामने वाला मुझे टैक्स इनवॉइस मांग रहा है, बहुत जबरदस्ती कर रहा है, मुझे टैक्स इनवॉइस चाहिए, टैक्स इनवॉइस, मैंने दूसरे का जीएसटीएन लिया और दे दिया उसको टैक्स इनवॉइस, ले जा, तो ऐसा अगर पता चला तो वो भी गुनाह माना जाएगा। नेक्स्ट, ये तो हुआ इनवॉइस से रिलेटेड ऑफेंसेस। दूसरा कलेक्शन और पेमेंट से रिलेटेड ऑफेंसेस। अब देखो इसके जो है टोटल अगेन चार ऑफेंसेस दिए हैं। पहला, collect any amount as a tax but fails to pay to government beyond the period of 3 months from the due date of payment of tax. मतलब क्या, आपने कस्टमर से, क्लाइंट से, रिसिपिएंट से टैक्स तो लिया पर गवर्नमेंट को नहीं दिया वो tax beyond the period of 3 months. मतलब ये गुना तब माना जाएगा जब 3 महीना हो जाए और 3 महीने के बाद नहीं दिया तो गुना होगा। मतलब ये हुआ कि अगर आपने विद इन 3 मंथ्स दे दिया तो वो गुना नहीं है। लेकिन 2 मिनट रुकना बेटा, 2 मिनट रुकना, अरे यार क्या हो गया, हाँ ओके, 3 महीने में दे दिया तो गुनाह नहीं है, पर 3 महीने हो गए है ना। बहुत सी बार ऐसा होता है कि आपकी ड्यू डेट, आपने पैसा ले लिया और ड्यू डेट में आपने जो है collect any amount of tax, आपने पैसा तो कलेक्ट कर लिया पर 3 महीने में नहीं दिया आपने, ड्यू डेट भी आ गई तो भी नहीं दिया, या एक्सेस कलेक्शन किया और आपने नहीं दिया 3 महीने के अंदर, आ, 3 महीने हो गए अभी तक नोटिस नहीं आई होगी आपके केस में, पर वो गुनाह माना जाएगा तो डिपार्टमेंट आपको यहाँ पे पेनल्टी लगा सकता है। तो या collect any tax in contravention of provision of this act but fails to pay to the government, यानी आपने एक्सेस कलेक्शन कर लिया, इन कॉन्ट्रावेंशन कर लिया और 3 महीने में गवर्नमेंट को नहीं दिया तो वो भी गुनाह माना जाएगा। Fails to deduct TDS, deduct an amount less than the amount required, या fails to pay to the government, मतलब टीडीएस डिडक्ट करना ही भूल गए, या कम टीडीएस डिडक्ट किया, या डिडक्ट तो कर लिया पर गवर्नमेंट को ही नहीं पे किया। सेम फॉर टीसीएस, टीसीएस में भी आपने ऐसा किया तो टीडीएस से रिलेटेड या टीसीएस से रिलेटेड आपने गुनाह किए, तो ये सब पेमेंट से रिलेटेड ये दिया है उन्होंने, गुनाह किए तो आपको penalty. Next, आईटीसी से रिलेटेड, ओके, टेक और utilise ITC without actual receipt of goods और services, okay, in contravention of the provision of this act. मतलब क्या, आपको गुड्स और सर्विसेज मिली नहीं, क्योंकि जब तक आपको वो नहीं मिलती है, ओके, तब तक आप क्रेडिट नहीं ले सकते हो। ओके, और आपने कॉन्ट्रावेंशन किया है, या टेक और utilise ITC in contravention of section 20, यानी आईएसडी, आईएसडी ने एक्सेस क्रेडिट बांट दिए या कुछ किया तो वो कवर हो जाएगा। रजि-, अब registration related, liable to get registered but fails to obtain registration, ये भी गुना माना जाएगा। मतलब आपका थ्रेशोल्ड क्रॉस हो गया, आप रिवर्स चार्ज में लायबल थे लेकिन आपने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, या furnishes false information regarding to registration, तो आपको छोड़ा नहीं जाएगा। उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स, रिकॉर्ड्स और इंफॉर्मेशन, हाँ ये तो देखो, ये तो हमने देखा कि भाई इनवॉइस से रिलेटेड या कलेक्शन पेमेंट से रिलेटेड या आईटीसी से रिलेटेड रजिस्ट्रेशन। हाँ, हमने जो रिकॉर्ड्स, आपको याद आ रहा है चार्ट, रिकॉर्ड्स डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से आपको मेंटेन करने पड़े, तो आपने फॉल्सिफाई फाइनेंशियल रिकॉर्ड मेंटेन किए, फेक अकाउंट प्रोड्यूस किया डिपार्टमेंट के सामने, furnish false information in return with intent to evade the payment of tax. हाँ, ये बहुत जरूरी है कि रिटर्न में गलत इंफॉर्मेशन दी जिसमें आपका क्लियर इंटेंशन था कि टैक्स अवॉइड करना है, टैक्स अवॉइड करना है। Fails to keep and maintain written books of account, हमने जो आपको बुक्स ऑफ अकाउंट बताए थे ऊपर वो आपने प्रॉपरली मेंटेन नहीं किए, मैन्युफैक्चरर ने रॉ मटेरियल का स्टॉक लेजर मेंटेन नहीं किया, एजेंट ने प्रिंसिपल की डिटेल्स मेंटेन नहीं की, जो एजेंट के प्रिंसिपल की डिटेल्स है, याद आ रहा है ना कुछ नालायक हो, ओके, या फिर टेम्पर विथ और destroy any material evidence, okay, कोई भी मटेरियल एविडेंस के साथ आपने छेड़छाड़ कर दी, ओके, और डॉक्यूमेंट्स बदल दिए, छेड़छाड़ कर दिया, तो ये सब गुनाह माने जाएंगे और आपको छोड़ा नहीं जाएगा। उसके बाद में टर्नओवर से related, suppress turnover leading to evasion of tax, मतलब क्या, बहुत सी बार आपके टर्नओवर के बेस पे आपका कंपोजिशन लेवी होता है, आपका थ्रेशोल्ड होता है, आपका ऑडिट होता है, आपका एग्जम्पशन होता है, तो ये सब बेनिफिट लेने के लिए आपने टर्नओवर छुपाया, 1.5 करोड़ के ऊपर था तभी आपने कम बताया, 75 लाख के ऊपर था तभी आपने कम बताया, छुपाया, थ्रेशोल्ड आपका 40 के ऊपर, 20 के ऊपर या 10 के ऊपर था, आपने कम बताया, ये गुना किया। हाँ, तो ये गुना तो ये हमने देखा। ट्रांसपोर्टर और स्टोर, यानी ये ट्रांसपोर्टर को भी नहीं छोड़ेंगे हम, उसको भी, उसके भी गुनाह का उसको पनिशमेंट देंगे। Transport taxable goods without document, okay, एक ट्रांसपोर्टर नालायक गुड्स ट्रांसपोर्ट कर रहा है विदाउट ई वे बिल चालान, उसको भी नहीं छोड़ेंगे, उस पर भी पेनल्टी लगाएंगे। और सप्लाईज, ट्रांसपोर्ट और store any goods which he has reason to believe are liable to confiscation, या फिर आपने ऐसा गुड्स स्टोर किया वेयर हाउस में, ट्रांसपोर्ट किया जो क्लियरली पता था लायबल टू कॉन्फिस्केशन है, ओके, तो ऐसा गुड्स आपने ट्रांसपोर्ट किया। अरे यार 63 में कवर्ड है, 63 में कवर्ड है, उसके बाद पेनल्टी कौन से सेक्शन में लगाएंगे? तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया तो आपका बेस जजमेंट तो असेसमेंट होगा, पर सेक्शन 63 में पेनल्टी नहीं है ना, उन्होंने तो सिर्फ इतना कहा कि बेस जजमेंट होगा, पर बेस जजमेंट के असेसमेंट के बाद पेनल्टी किधर लगाएंगे? तो पेनल्टी ये सेक्शन में आएगी 122 में, समझा क्या?
उसके बाद में रिफंड, फ्रॉडुलेंटली ऑब्टेन रिफंड, ध्यान सुनिएगा, फ्रॉडुलेंटली ऑब्टेन रिफंड, आपने रिफंड गलत ढंग से लिया, या प्रॉपर ऑफिसर यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्ट और prevent any officer of his duties, मतलब हमारे ऑफिसर को आपने जो है उसकी ड्यूटी करने से रोका, आपने गन लगा दिया हमारे ऑफिसर के सर पे कि गन पॉइंट पे चल ऐसा ऑर्डर दे, ओके, या कुछ गुंडे लगा दिए उसके घर के पीछे। Fails to furnish information document called by proper officer, और अगर सीज गुड्स से होगा तो dispose of tamper with any goods detain और सीज और अटैच, कोई भी गुड्स अगर हमने सीज किया होगा और उसके साथ आप, आपको हमने डिटेन किया था, कहा था इसको हाथ मत लगाना, ठीक है ओनरशिप तुम्हारी है पर हाथ मत लगाना, तुमने क्या किया उसके सील तोड़ ताड़ के फेंक दिया और गुड्स को बेच दिया, यानी हमारे गुड्स के साथ टेम्परिंग किया सीज गुड्स के। तो इतने सारे अगर आपने ऑफेंसेस किए होंगे, देखो प्रोसीडिंग तो आपकी 61, 62 या कोई भी सेक्शन में ही होगी, मैं यहाँ से पेनल्टी लगा रहा हूँ, तो यहाँ सेक्शन 122 में ओके, तो सेक्शन 122 में जो है ये आपको इतने सारे ऑफेंसेस हो गए तो पेनल्टी लगेगी। ये आई क्या बात समझ में है, यस और नो? और पेनल्टी कितना, तो penalty higher higher of following 10,000 या amount equivalent to any of the following, यानी 100%। ओके, ऐसे समझ लो यही ऑफेंस में जितना टैक्स इन्वॉल्व होगा उसका 100%, यानी आपने टैक्स इवेजन का केस होगा तो 100%, टीडीएस का केस होगा पे करना भूल गए वगैरह तो 100%, टीसीएस का केस होगा तो उसका 100%, आईटीसी अवेल्ड और पास और डिस्ट्रीब्यूटेड इरेगुलर, आईटीसी का फ्रॉड होगा जितना फ्रॉड आईटीसी का किया उतना उसका 100%, इरोनियस रिफंड होगा तो उसका 100%। तो ये आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी। ओके, ये सब है, लर्न करना पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। ये तो हुआ बेटा सेक्शन 122(1 की पेनल्टी, मैं पेनल्टी लगा रहा हूँ। सेक्शन 122(1 है, ये इस बार की अमेंडमेंट है, अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। ये ऐड किया गया 122(1 है। वो क्या कहते हैं देखो, any person who retain the benefit of a transaction covered under covered under A के 1 और 2, सी के 1 और 2, यहाँ पे ऑफ सबसेक्शन 1, मतलब ए के 1 और 2 यानी क्या, ये ए जो है ये आपको एग्जाम में तो लिखना पड़ेगा, ए के ये 1 और 2 और सी के सी के 1 और 2, यानी ये दो और दो ट्रांजेक्शन, ये वाले दो और ये वाले दो ट्रांजेक्शन, इस ट्रांजेक्शन को करने के लिए किसी ने बेनिफिट लिया, and whose instance such transaction is conducted, whose instance such transaction is conducted, तो उसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी इक्वल्स टू टैक्स इवेडेड और आईटीसी अवेल्ड, उसके ऊपर भी पेनल्टी लगाई जाएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ, इसमें चार चीजें कवर की है, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज विदाउट इनवॉइस, या फिर इनवॉइस विदाउट सप्लाई, यानी फेक इनवॉइसेस या फेक ट्रांजैक्शन, दूसरा फेक आईटीसी। अब मैं आपको समझाऊंगा क्या हुआ। पिछले साल भर में फेक इनवॉइसेस और फेक आईटीसी के बड़े बड़े स्कैम सामने आए और उसमें यह पता चला कि हमारे जैसे प्रोफेशनल इन्वॉल्व है, धब्बा है, ओके, सीए पे, सीएमए, सीएस पे ऐसे लोग अगर इन्वॉल्व हो गए तो, तो हमारे जैसे प्रोफेशनल इन्वॉल्व है, उनके, उनके कहने से ये किया गया। जैसे एक एग्जांपल मैं बताता हूँ, यहाँ पे क्या हुआ देखो, दिल्ली की एक कंपनी थी, उन्होंने करोड़ों के इनवॉइस बांटे विदाउट सप्लाई, आईटीसी लेने के लिए इनवॉइस आ गए। अच्छा, उन्होंने जीएसटीआर वन दस तारीख को दिया भी, क्योंकि जीएसटीआर वन दस तारीख को दिया तो मेरे टू ए में रिफ्लेक्ट हो गया। अब सेक्शन थर्टी, सॉरी, रूल थर्टी सिक्स फोर क्या कहता है, मेरे टू ए में अगर रिफ्लेक्ट हो जाए तो मैं तो क्रेडिट ले लूंगा, ओके, रिपोर्टेड इनवॉइस है। अब सामने वाले ने दस तारीख को जीएसटीआर वन दिया और ओके जो भी है, अ, ये सब ट्रांजेक्शन उसने फेक इनवॉइस नहीं किया। एक सिंपल एग्जांपल लेता हूँ, मुझे क्रेडिट चाहिए, ओके, तो क्रेडिट में सर्विसेज में फेक इनवॉइस बहुत ज़्यादा हुए, क्योंकि गुड्स के केस में तो ईवे बिल आ जाता है तो इसलिए मुश्किल हो जाती है। सर्विसेज में दिल्ली की एक कंपनी है, मैंने कहा कि यार तेरी, अ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सर्विस बता दे, मेरे सॉफ्टवेयर ये वगैरह है या वेबसाइट है सर्विस बता दे। उसने मेरे को वेबसाइट बता दिया, उसमें उसने मेरे को पचास लाख का बिल दे दिया, जबकि कुछ नहीं, पचास लाख का बिल दे दिया जीएसटी लगा के, जीएसटी का तो क्रेडिट मिल जाएगा, और उसके पास पचास लाख का बिल है तो पचास लाख का बिल तो मैं उसको उसका दो परसेंट दे दूंगा, हाँ दो परसेंट ले ले भाई, ओके, और मुझे तो, अ, खर्चा भी बुक हो गया, जीएसटी का क्रेडिट भी मिल गया और मैंने उसको दो परसेंट दे दिए। फिर ऐसे उसने हजारों लोगों को बिल दिए dummy invoices, specially service sector में। और सर्विस उसने क्या किया, दस तारीख को जीएसटीआर वन भी डाल दिया, सो दैट मेरे टू ए में भी आ गया, और बारह तेरह तारीख को दुबई भाग गया। ये सब सबसे दो परसेंट, किसी तीन परसेंट, किसी से पांच परसेंट पैसा लेके, करोड़ का पैसा लेके, ऐसे ढाई सौ करोड़ का स्कैम हुआ था, वो दुबई भाग गया। बीस तारीख को थ्री बी दिया ही नहीं और पैसा भी नहीं दिया। हाँ जीएसटीआर वन अपडेट कर दिया लेकिन पैसा दिया नहीं और भाग गया, वो भाग गया। तो ऐसे केस में और ये सब इसमें उसके पता चला कि उसके जो यहाँ पे कंसल्टेंट थे, मैं नाम नहीं लूंगा C S, C M S, C S पर, उसके जो कंसल्टेंट थे उन्होंने ये सब पूरा बना के दिया था, वो भी पता चला क्योंकि उनके मेल भी सामने आए कि उन्होंने ये पूरी अरेंजमेंट का बना, बना के दी थी और ढाई सौ तीन सौ करोड़ का कमीशन करा के लेके भाग गए। तो ऐ-, ये सब जब बड़े-बड़े स्कैम सामने आए तो गवर्नमेंट ने ये, ये, ये प्रोविजन लाई, जो जिसने किया है उसको तो वन ट्वेंटी टू वन में तो छोड़ेंगे ही नहीं। और ख्याल रहे वन ट्वेंटी टू वन जो है टैक्सेबल पर्सन को अप्लाई होता है। ओके, टैक्सेबल पर्सन मतलब जो रजिस्टर्ड है या लायबल टू रजिस्टर्ड है, जो रजिस्टर्ड है या लायबल टू रजिस्टर्ड है उसको अप्लाई होता है। लेकिन जहां तक है जो जिसने किया है वो ऑफेंस उसको तो पेनल्टी लगाएंगे, पर ओके जिसने उसमें बेनिफिट लिए और जिसके डायरेक्शन पे, तो हमारे जैसे कंसल्टेंट ने भी एक परसेंट रखा कि भाई तू इतना सब कुछ करेगा तो ढाई सौ करोड़ कमा रहा है, एक दो परसेंट हमारा भी रख देने यार उसके अंदर। ओके, तो जिस, जिसने उसमें बेनिफिट रखे और जिसके whose instances transaction is conducted, यानी जिसके कहने पे यह सब कुछ हुआ, ओके फेक इनवॉइस या फेक क्रेडिट का, उसको भी, उस पर भी अलग से पेनल्टी लगाई जाएगी और वो है टैक्स इवेडेड और आईटीसी अवेल एंड पास ऑन, यानी उसके कहने पे जितना टैक्स इवेजन हुआ उस पर भी पेनल्टी लगाई जाएगी। ये पॉइंट समझा क्या आपको? यस और नो? ये पॉइंट समझा क्या? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ओके, तो चलिए, ये उन्होंने ऐड किया था इस बार।
हाँ बिल्कुल सही है आपका, गवर्नमेंट को ऐसा क-, करना चाहिए कि जब तक थ्री बी फाइल ना हो, ओके, तो आपके टू ए में रिफ्लेक्ट नहीं होना चाहिए, पर वो बहुत मुश्किल जाएगी, इंडस्ट्री उसके अगेंस्ट में जाएगी क्योंकि प्रैक्टिकल डिफिकल्टी बहुत ज़्यादा है। फिर वो ऐसा हो गया कि इस मंथ का आईटीसी सेकंड मंथ में जाएगा, यानी एक, एक मंथ कैरी फॉरवर्ड होगा वैसा आईटीसी, जो भी है। चलो ये आता है, ये हमने देखा सेक्शन 122 1 है। नेक्स्ट, नेक्स्ट बेटा, अ, जो है supply of, supply of goods और services on which tax not paid, short, uh, been paid, erroneous refund, section 122 2 देखो, और ये पहला हुआ और ये दूसरा हुआ, और यहाँ से ऐसा एरो करना, हम्म, दिया ही है बोलो दोनों कंबाइन करके कि केस है short paid not paid erroneous refund या रॉन्गली अवेलमेंट और यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी, तो उसमें दो एक्शन होगी। पहला for reason other than fraud wilful misstatement तो पेनल्टी 10,000 और 10%, और फॉर रीजन बाय फ्रॉड होगा विलफुल स्टेटमेंट तो 10,000 और 100%। कोई वीडियो में आके मुझे इसका आंसर देना चाहेगा कि ये तो 73 74 जैसा ही है यार, ओके, पर मैं 2 मिनट आपको टाइम दूंगा, कोई वीडियो में आके मुझे इसका आंसर देना चाहेगा? वीडियो में तो दो ही लोग हैं, वीडियो में दो ही लोग दिख रहे हैं, कोई इसका आंसर देना चाहेगा कि ये सेक्शन 122 सबसेक्शन 2 क्या कहता है? कोई रेडी है? नहीं, ठीक है, मैं अब आपको एक केस देना चाहूंगा तो ये समझ जाएगा आपको। देखो सुनो ध्यान से, आप रजिस्टर्ड हो, रजिस्टर्ड होने के बाद आपने कोई रिटर्न नहीं दिए, रिटर्न नहीं दिए तो आपका शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट हो गया, शॉर्ट पेमेंट और नॉट पेमेंट हुआ और आप रजिस्टर्ड हो, रिटर्न दिए तो नो डाउट स्क्रूटिनी फिर 73 74, लेकिन आप रजिस्टर्ड हो और रिटर्न नहीं दे रहे हो और आप नॉन पेमेंट ऑफ टैक्स कर रहे हो या शॉर्ट पेमेंट ऑफ टैक्स कर रहे हो, तो बताओ क्या होगा? ओके, क्या होगा? स्टेप बाय स्टेप बताओ। रिटर्न नहीं दे रहे हो, रजिस्टर्ड हो, तो क्या होगा? पहला स्टेप क्या होगा? पहला क्या होगा? रजिस्टर्ड हो पर रिटर्न नहीं दे रहे हो और शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट कर रहे हो, इरोनियस रिफंड। तो पहला सेक्शन 63 में, अ, बेस जजमेंट जाएगा, सेक्शन 62 में बेस जजमेंट जाएगा, हाँ बेस जजमेंट जाएगा। बेस जजमेंट में आपको ऑटो जनरेटेड नोटिस आएगी और ऑटो जनरेटेड नोटिस के बाद जो है यहाँ पे बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर आ जाएगा। और समझ लो 30 दिन में भी रिटर्न नहीं दिए, तो 30 दिन में भी रिटर्न नहीं दिए तो आपका अगेंस्ट में ऑर्डर तो फाइनल हो गई। उसके बाद में अब बताओ पेनल्टी कौन से सेक्शन में लगाई जाएगी? बेस जजमेंट तो हो गया आपका, पेनल्टी कौन से सेक्शन में लगाई जाएगी?
पेनल्टी 122 में आ गया। तो अब सुनो, 122 में यहाँ पे, 122 में यहाँ पे अगर आपने शॉर्ट पेमेंट और नॉन पेमेंट किए हैं, सुनो ध्यान से, अगर आपने शॉर्ट पेमेंट और नॉन पेमेंट किए और आपका केस 62 63 से आया है और वो अगर हो सकता है रीजन अदर देन फ्रॉड हो या हो सकता है reason by way of fraud हो, तो अगर रीजन अदर देन फ्रॉड हो तो 10,000 और 10%, और बाय रीजन ऑफ फ्रॉड हो तो 10,000 या 100%। इन शॉर्ट यहां ये 73 74 जैसा ही है, पेनल्टी का क्लॉज 73 74 जैसा ही है, पर यहां पे हम short payment, not payment, erroneous refund या आईटीसी का पेनल्टी यहां पे 122 सबसेक्शन 2 में तब लगाएंगे जब 73 74 की केस ना लगी हो और शॉर्ट पेमेंट, नॉट पेमेंट और इरोनियस रिफंड का केस हो, तब यहां पे लगाएंगे। दोनों में फर्क क्या है? दोनों में फर्क यह है कि 73 74 में एटलीस्ट आपको डिस्काउंट या वॉलेंट्री पेमेंट तो मिलता है। मतलब केस अगर फ्रॉड का हो, एग्जाम्पल के तौर पे केस अगर फ्रॉड का हो तो एटलीस्ट आपको 15%, 25%, 50% तक का कुछ बेनिफिट तो मिलता है। लेकिन अगर सेक्शन 122 सबसेक्शन 2 में पेनल्टी लग गई तो आपको डायरेक्ट 100% है, डायरेक्ट 100% है। तो ख्याल रखिएगा, ओके, अपने क्लाइंट को एडवाइस देते वक्त, देख भाई तेरा बेस जजमेंट असेसमेंट हुआ है, 30 दिन में रिटर्न दे दे यार, अभी 30 दिन में तू रिटर्न, मैंने तो अपने क्लाइंट को ऐसा करवाया था कि यहाँ पे बेस जजमेंट हो गया था उसका, तो मैंने क्या कहा था कि देख एक काम कर, अगर हमें कुछ गड़बड़ भी करना है तो तू रिटर्न डाल दे, 30 दिन के अंदर रिटर्न डाल दे। ओके, 30 दिन के अंदर तू रिटर्न डाल देगा, अब उसमें आने देना डिस्क्रिपेंसीज जो आनी है, पता है हमें कि बहुत गड़बड़ की है, पर रिटर्न तो डाल तू। रिटर्न डाल दिया तो बेजमेंट, बेस जजमेंट असेसमेंट की केस विड्रॉ होके नॉर्मल में आ जाएगी, नॉर्मल में वो स्क्रूटिनी करके 73 74 में लाएगा। और मैं चाहता हूं कि 73 74 में आए केस, क्योंकि 73 74 में केस आए तो मैं फिर 15%, 25%, 50% जो भी है एटलीस्ट उसका तो मैं बेनिफिट लूंगा। फ्रॉड का केस है तो उठला उसका तो बेनिफिट लूंगा। लेकिन अगर मैंने अपने क्लाइंट को कहा कि भाई तू रिटर्न नहीं डाला 30 दिन में, तो देख बेटा तेरा पेनल्टी सीधा सीधा 122 सबसेक्शन 2 में चले जाएगा और वो तो डायरेक्ट 100% है, फिर वहां तो तू बच भी नहीं सकता। मेरा बात समझा क्या आपको? क्योंकि विच एवर इज हायर है। मेरी बात समझी क्या आपको? यस और नो? कि हेवी जा रही है बेटा? अच्छे से समझ में आ रहा है कि हेवी जा रहा है मैंने जो कहा? अच्छे से समझ में आया होगा तो ए लिखिए, ए लिखिए। हाँ, वेरी गुड। चलो, तो ये था दोनों का डिफरेंस। उसके बाद में सेक्शन 122 सबसेक्शन 3 में अगर हम देखें तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि यहाँ पे आ, यस, अदर पर्सन मतलब ऊपर वाले पर्सन छोड़ के अगर कोई दूसरे पर्सन इन्वॉल्व है, any person who aid और abet any of the above 21 offences, यानी अदर पर्सन जिसने हेल्प किया आपको अबव ऑफेंस करने के लिए, एजेंट है जो उसमें कवर्ड है वो नहीं, जैसा ट्रांसपोर्टर कवर है, वेयर हाउस कीपर कवर है, लेकिन कोई दूसरा एजेंट है, बायर है या कोई भी ऐसा पर्सन, ओके, 122 सब सबसेक्शन 3 जो है ये अदर पर्सन को कवर करता है। ओके, तो कोई भी ऐसा पर्सन, एजेंट है, बायर है या कोई भी आपको हेल्प कर रहा है, आपका एम्प्लॉय है, मैनेजर है वगैरह जो भी है, और deal in goods liable to confiscation whether receiving, supplying, storing, transporting, यानी ऐसे गुड्स जो लायबल टू कॉन्फिस्केशन है उसको बायर है, रिसीव कर रहा है, सप्लाई कर रहा है, स्टोरिंग, ट्रांसपोर्टर, इसमें आपका एम्प्लॉय भी आ सकता है, इसमें ओके हम प्रोफेशनल भी आ सकते हैं, वो उन पर भी पेनल्टी लगाने का पावर है यहाँ पे। रिसीव और deal with supply of service in contravention of this act और फेल्स टू अपीयर, ये स्टार करना, fails to appear before authority who has summon, यानी अगर आपके ऊपर समन दिया गया और आप नहीं आए, या fails to issue invoice for supply, any invoice for supply, okay, ऐसा पर्सन कभी कभी क्या है, जैसे ईसीओ लो तो ईसीओ को भी, जैसे सप्लायर को तो इनवॉइस देना ही है, साथ साथ में ईसीओ को भी देना है जो अदर पर्सन में आ गया तो उसको भी इनवॉइस साथ साथ में देना है और उसने नहीं दिया, तो ऐसे सिचुएशन में पेनल्टी एक्सटेंडिंग टू 25,000 आपके ऊपर लग सकता है। ठीक है, एक्सटेंडिंग टू 25,000 इतना पेनल्टी आपके ऊपर लग सकता है। ओके, उसके बाद में चलो यहाँ पे penalty on other agencies. Okay, तो अदर एजेंसी यानी अगर हमने बैंक वालों से पेनल्टी, बैंक वालों से इंफॉर्मेशन मांगी या कोई डेटा मांगा, ओके, और उन्होंने नहीं दिया, तो ये hundred rupees for each day, maximum five thousand का पेनल्टी, या फाइन में एक्सटेंड टू 10,000, या in case of continuing offence further hundred rupees और मैक्सिमम 25,000 का पेनल्टी लगा लगाया जा सकता है अगर उन्होंने हमें स्टैटिस्टिक वगैरह नहीं दिया। उसके बाद में जनरल पेनल्टी, ये जनरल पेनल्टी क्या है देखो यहाँ पे ध्यान सुनिएगा। अगर ऊपर दिए गए सेक्शन में अगर कोई भी पेनल्टी आप किसी में भी कवर नहीं होते हो लेकिन कॉन्ट्रावेंशन है, किसी में भी कवर नहीं होते और आप कॉन्ट्रावेंशन है, तो आपको to the extent of 25,000 ये पेनल्टी लग सकती है। ओके, तो any person who contravene any of the provision of this act for which no penalty is separately provided, तो उसके ऊपर मैक्सिमम 25,000 की पेनल्टी तो लगेगी ही लगेगी। Is it clear? तो ये पेनल्टी दिया 25,000 की उन्होंने। उसके बाद नेक्स्ट, चलो इतना कवर कर लेता हूँ और फिर यहाँ रुकते हैं। जनरल डिसिप्लिन, ओके ये भी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ के जाना। जनरल डिसिप्लिन, जब भी पेनल्टी लगाई जाएगी तो क्या जनरल डिसिप्लिन है? No penalty for minor breach, छोटा बड़ा ब्रीच होगा तो छोड़ देना, या प्रोसीजरल कोई मतलब आपने टैक्स अवॉइडेंस नहीं किया, थोड़ा प्रोसीजर इधर उधर हो गया है, प्रोसीजर फॉलो नहीं किया तो छोड़ देना, या एनी ओमिशन और mistake in document which is easily rectifiable, तो ऐसे ऑफेंस को छोड़ दो, मत पेनल्टी लगाओ। अब माइनर ब्रीच यानी कितना, माइनर ब्रीच होगा तो कितना, टैक्स इन्वॉल्व लेस देन 5000, यानी ऐसा कोई ठीक है ना, नहीं दिया आपने पर 5000 से कम वाला टैक्स होगा तो छोड़ दो उसको, उस पर पेनल्टी मत लगाओ। एरर इजीली रेक्टिफाइड मतलब जो अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है और मेड विदाउट फ्रॉडुलेंट इंटेंशन और ग्रॉस नेग्लिजेंस, तो ऐसे सिचुएशन में उसको छोड़ दो। यानी तीन केस में आपको पेनल्टी नहीं लगाएँगे। माइनर ब्रीच होगा, कोई प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट में आपका फेलियर होगा या फिर एनी ओमिशन और मिस्टेक होगी तो आपको नहीं लगाएँगे। माइनर ब्रीच यानी क्या, इजीली रेक्टिफाइबल यानी क्या, मैंने दिया है। Penalty imposed depends on facts and circumstances and shall be commensurate with the degree and severity of breach. मतलब क्या, जब भी पेनल्टी लगाई जाएगी तो सिचुएशन को देखा जाएगा और कितना सीवियर उसने ऑफेंस किया वो भी देखा जाएगा। अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा। Officer shall specify the nature of breach and applicable law. Now next, person voluntarily disclose to an officer, proper officer may consider this mitigation factor while quantifying the penalty. अगर कोई पर्सन खुद आके बता रहा है कि ये हुआ है तो ऑफिसर उसकी पेनल्टी पुराना लगाए, ओके, थोड़ा मिटिगेट भी करे, कम लगा सकता है। लेकिन लास्ट वाला प्रोविजन बड़ा इंपॉर्टेंट है। और लास्ट वाला प्रोविजन क्या कहता है, प्रोविजन, ओके, लास्ट वाला provision not applicable if penalty specified either fix sum और फिक्स परसेंटेज। जहाँ पेनल्टी फिक्स है उसमें हम कम नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। जैसे अगर आप देखते हो तो पहले 122 सबसेक्शन 1 में फिक्स पेनल्टी है, विच एवर इज हायर 10,000 या 100%, यहां कम नहीं हो सकती। जहां ऐसे वर्ड है एक्सटेंडिंग टू, जहां ऐसे वर्ड है एक्सटेंडिंग टू, यहां वर्ड है एक्सटेंडिंग टू, वहां कम की जा सकती है। और वहां फिर माइनर ब्रीच हो गए या फिर सर्कमस्टेंसेस हो गए, सिवियरिटी हो गई, ये सभी फैक्टर को देख के पेनल्टी कम की जा सकती है। ये सेक्शन 126 था। 127 कौन कौन से सर्कमस्टेंसेस में पेनल्टी लगेगी, जैसे बेस जजमेंट असेसमेंट हुआ 62 63 में, समरी असेसमेंट हुआ तो 122 की पेनल्टी लगेगी, 73 74 की अपनी खुद की पेनल्टी है, डिटेंशन वगैरह होता है तो 129 के तहत पेनल्टी लगेगी और 130 के तहत भी पेनल्टी। यानी पेनल्टी लगाने की कितने सेक्शन है, अगर 62 63 64 होता है तो 122 में लग जाएगी, 73 74 की अपनी खुद की पेनल्टीज है, 129 की अपनी खुद पेनल्टी और 130 की अपनी कुछ पेनल्टी है। तो ये मैंने यहाँ इतना कवर किया बेटा, यहाँ पे ये डिस्कशन यहाँ हमने यहाँ पे कवर किया है। चलो
चलिए, सो नाउ अब यहाँ पे आते हैं section 129 detention seizure and release of goods and conveyance in transit और section 130 regarding to confiscation and confiscation fine. तो देखो सेक्शन 129 जो है वो सेक्शन 129 इसका जो सोर्स है वो है बेटा यहाँ पे अगर आप ऊपर चार्ट पे आते हो तो इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेटिव पावर में अगर हम देखते हैं तो सेक्शन 68 जो inspection of goods in transit, तो अगर गुड्स ट्रांजिट में है तो उसका इंस्पेक्शन किया जाएगा, ई वे बिल चेक किया जाएगा। तो yes, section 68 is the source of e way bill और इंस्पेक्शन किया जाएगा। अगर ट्रांजिट में कोई गुड्स पकड़ा गया, कन्वेंस पकड़ा गया और उसके साथ ई वे बिल नहीं है या कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, तो वो सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए आपके ऊपर आपका गुड्स जो है ट्रांजिट में सीज किया जाएगा सेक्शन 129 में, और यो, अ, वो केस में आपके ऊपर पेनल्टीज लगाई जाएगी अगर आपको सीज गुड्स रिलीज करवाना है।
तो देखो बेटा यहाँ पे सेक्शन 129 क्या कहता है, Notwithstanding to anything contained in this act, where a person transport any goods or store goods in transit, okay, तो in contravention of provision of this act, <clears throat> ये सी यहाँ काट देना, in contravention of provision of this act, then all such goods, conveyance and document related to goods or conveyance, okay, shall be detained or क्या seize. मतलब किसी ने अभी गुड्स यहाँ पे ट्रांसपोर्ट किया या स्टोर किया in contravention of provision of this act, तो सारे गुड्स साथ साथ में कन्वेंस और उससे रिलेटेड सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे डिटेन या सीज कर लिए जाएंगे। भाई अब तो सीज हो गया। What is the difference between seizure and confiscation? <clears throat> Seizure मतलब कि गवर्नमेंट ने गुड्स अपने कंट्रोल में ले लिए, ओके, बट ओनरशिप अभी भी ओनर की है, और कॉन्फिस्केशन के केस में ओनरशिप जो ट्रांसफर होती है, ओके, वो गवर्नमेंट को ट्रांसफर हो जाती है। तो चलिए, ओके, इन ट्रांजिट अगर सीज हो जाता है तो पेनल्टी क्या है? अब पेनल्टी इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड की है कि ओनर सामने आता है और ओनर सामने नहीं आता है। ओके, आपको गुड्स रिलीज करवाने हैं तो where owner of the goods come forward, अगर ओनर खुद सामने आता है तो ये बेटा पेनल्टी लगाई गई है, इतनी पेनल्टी आपको पे करनी पड़ेगी तो ही आपका गुड्स आप रिलीज किया जाएगा। मतलब आपको टैक्स देना ही है, इंटरेस्ट देना ही है, साथ साथ में इतनी पेनल्टी आपको देना है। ओके, ये पेनल्टी अमेंड की गई थी ओके लास्ट ईयर में 2022 में। ओके, तो बेटा ओके ये एक इस पे पहले भी क्वेश्चन आया हुआ है और अभी भी बहुत अच्छे से पढ़ के जाना। ओके, अगर ओनर ऑफ द गुड्स सामने आ रहा है तो गवर्नमेंट कहती है नॉर्मली ओके नॉर्मल गुड्स के केस में वो 200% ऑफ टैक्स, आई रिपीट 200% ऑफ टैक्स इतनी पेनल्टी लगाएगी। जैसे अगर सीजीएसटी एक्ट में लगा रहे हैं तो 200% ऑफ सीजीएसटी रेट जो होगा, एसजीएसटी में 2% ऑफ एसजीएसटी रेट और आईजीएसटी में 200% ऑफ टोटल रेट। और अगर आपका कोई एग्जम्प्टेड गुड्स हो गया और उसके साथ डॉक्यूमेंट्स नहीं हो गए और इन कॉन्ट्रावेंशन वो पकड़ा गया तो एग्जम्प्टेड गुड्स होगा तो ये केस में आपको ये पेनल्टीज लर्न करना पड़ेगा, amount equals to 2% of value of goods और 25,000 which ever is less. ठीक है, वो एग्जम्प्टेड गुड्स के केस में है। अगर ओनर सामने नहीं आता है, समझ लो ड्राइवर पकड़ा गया, ओनर सामने नहीं आ रहा है, अगर ओनर सामने नहीं आ रहा है तो फिर पेनल्टी वो बढ़ा रहा है। देख भाई ओनर आ जाएगा तो हम 200% ऑफ टैक्स की पेनल्टी लेंगे, लेकिन ओनर सामने अगर नहीं आता है तो वो सिचुएशन में हमारी पेनल्टी, फिर हमें गुस्सा आ जाएगा और हमारी पेनल्टी जो रहेगी नॉर्मल केस में 50% ऑफ वैल्यू ऑफ गुड्स। सुनो ओके भाई, वैल्यू, वैल्यू का 50% मतलब बहुत ज्यादा है, 50% ऑफ वैल्यू ऑफ गुड्स और 200% of tax whichever is higher, मतलब मिनिमम तो 200% ऑफ टैक्स होगा ही और मैक्सिमम, मैक्सिमम जो है ओके यानी विच एवर इज हायर यानी 50% ऑफ वैल्यू। भाई ये पेनल्टी बहुत ज्यादा है, ओके तो ओनर सामने आ जाए तो अच्छी बात है, और एग्जाम्प्टेड गुड्स का ओनर सामने नहीं आया तो वो सिचुएशन में 5%, ओनर सामने आता है तो 2% और यहाँ पे 5% और 25,000 विच एवर इज लेस।
नाउ ओके, एक बात और आपको बता दूं, यहाँ पे एक पॉइंट आपने ऐड कर देना, अगर कन्वेंस सीज कर दिया गया तो कन्वेंस सीज के केस में आपकी पेनल्टी है मैक्सिमम अप टू 1000, यानी ये ऑर्डर में जितनी पेनल्टी फाइनल हुई, यानी कन्वेंस किसी को छुड़वाना है तो अगर कन्वेंस किसी को छुड़वाना है तो ये ऑर्डर में जितनी पेनल्टी फाइनल हुई और 1 लाख which ever is less. Okay, तो समझ लो आपकी यहाँ पे पेनल्टी 1 लाख से ज्यादा होगी तो मिनिमम 1 लाख, और ये ऑर्डर में जितनी पेनल्टी फाइनल हुई अगर 1 लाख से कम होगा तो आपको मिनिमम 1 लाख कन्वेंस छुड़ाने का आपको पेनल्टी देना पड़ेगा। तो वो पॉइंट आपने ऐड कर देना है। ओके, तो बाकी पॉइंट्स तो आप रीड कर सकते हो। तो जहां तक देखा जाए बेटा, ये पेनल्टी अच्छे से लर्न करके जाना। ओके, गुड्स छुड़वाने हैं तो ओनर सामने आया, ओनर सामने नहीं आया, नॉर्मल गुड्स, एग्जम्प्टेड गुड्स। और कन्वेंस छुड़ाना है तो कन्वेंस छुड़ाना है तो जो ट्रांसपोर्टर का कन्वेंस सीज किया गया उसके ऊपर भी ये जो पेनल्टी यहाँ फाइनल होगी और रुपीज 1 लाख और रुपीज 1 लाख which ever is less, उतनी पेनल्टी लगाया जाएगा। ये तो था सेक्शन 129। अब आते हैं सेक्शन 130 पे। 130 मतलब ओके गुड्स कॉन्फिस्केट किया गया, तो चार सिचुएशन है जहां गुड्स लायबल टू कॉन्फिस्केशन है। ओके, सेक्शन 130 कहता है ओके ये जो कौन कौन सिचुएशन है, सप्लाईज और receive the goods in contravention of provision of this act with intent to evade the payment of duty. मतलब आपने गुड्स सप्लाई किया या रिसीव किया इन कॉन्ट्रावेंशन, जिसमें टैक्स इवेजन का आपका क्लियर इंटेंशन था, टैक्स इवेजन का आपका क्लियर इंटेंशन था। नाउ नेक्स्ट बेटा, doesn't account the goods on on which he is liable to pay tax. आपने प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं की, अगर प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं की और कुछ गुड्स आपने प्रॉपरली रिकॉर्ड्स में नहीं बताया तो गुड्स लायबल टू कॉन्ट्रावेंशन होगा। Contravention provision of this act with intent to evade the payment of tax, ये एक्ट की कोई भी प्रोविजन आपने कॉन्ट्रावेंशन किया with intent to evade the payment of tax, और use any conveyance for transporting the goods in contravention of provision of this act unless owner of the conveyance proves that it was used without his knowledge or connivance, then all such goods or conveyance liable to confiscation. या कन्वेंस जो है वो यूज किया गया तो वो भी कन्वेंस कॉन्फिस्केट हो जाएगा अगर ओके, वो ऐसे गुड्स लेके जा रहा है जो इन कॉन्ट्रावेंशन है। तो ये पांच केसेस ऐसी है। हाँ, और एक ये भी है सप्लाई विदाउट रजिस्ट्रेशन। ये पांच केसेस लर्न करके जाना। ओके, ये पांच ऐसे केसेस है कि यहाँ पे आपका गुड्स लायबल टू कॉन्फिस्केशन हो सकता है कि आपने गुड्स सप्लाई किया, रिसीव किया in contravention with intention payment of tax, या फिर आपने प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं किया, या फिर यू सप्लाईज विदाउट रजिस्ट्रेशन, या contravention any provision of this act with intent to evade the payment of tax, और यहाँ पे uses the conveyance for transporting the goods liable to contravention, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे गुड्स लायबल टू कॉन्फिस्केशन होगा। अब समझ लो आपका गुड्स कॉन्फिस्केट हो गया, सुनना ओके, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि अगर आपका गुड्स कॉन्फिस्केट हो गया या आपका गुड्स जो है बेटा यहाँ पे आपका कन्वेंस कॉन्फिस्केट हो गया, तो वो सिचुएशन में अगर आपको अपने कॉन्फिस्केटेड गुड्स छुड़वाने हैं, देखो दोनों में डिफरेंस है, ये अगर ये गुड्स सीज हुआ था इन ट्रांजिट, सीजर छुड़वाना है तो ये पेनल्टी है, और कॉन्फिस्केशन मतलब ownership transfer to government, okay, और गवर्नमेंट से वापस लेना है, अब सीजर नहीं हो गया, अब कॉन्फिस्केशन हो गया, तो कॉन्फिस्केशन हो गया और वो गुड्स वापस लेना है तो उसको कहते हैं redemption fine, option in lieu of confiscation, हम कहते हैं उसको रिडम्पशन फाइन। तो ये जो रिडम्पशन फाइन है बेटा ओके, वो कितनी देनी पड़ेगी तो आपको गुड्स वापस मिल जाएगा। याद रखना, fine shall not exceeds market value of goods confiscated less tax chargeable, मतलब जो गुड्स की मार्केट वैल्यू है माइनस जो उसके ऊपर टैक्स लग रहा है, लर्न करो, जो गुड्स की मार्केट वैल्यू है माइनस जो उसके ऊपर टैक्स लग रहा है, ओके, उतना आपसे ऑफिसर रिडम्पशन फाइन मांग सकता है, ये मैक्सिमम है उतना रिडम्पशन फाइन कि भाई अगर आपको गुड्स छुड़वाने हैं तो आपको इतना फाइन देना पड़ेगा। और fine plus penalty shall not be less than penalty equals to 100% of tax payable on such goods. और आपकी पेनल्टी जो है ओके यहाँ पे 100% ऑफ टैक्स है तो कम नहीं होनी चाहिए, मतलब रिडम्पशन फाइन जो है maximum market value minus tax payable और मिनिमम 100% ऑफ टैक्स तो उतना तो होना ही चाहिए। और कन्वेंस अगर कॉन्फिस्केट हो गया तो वो केस में fine equals to tax payable on the goods being transported. और वेरी इंपॉर्टेंट, अगर कन्वेंस छुड़वाना है, कोई ट्रांसपोर्टर का कन्वेंस कॉन्फिस्केट हो गया और उसको अपना कन्वेंस छुड़वाना है तो वो अपने कन्वेंस में जो गुड्स लेके जा रहा था, सुनो मेरी बात, जो अपने कन्वेंस में जो गुड्स लेके जा रहा था ओके, वो उसका उस पर जितना टैक्स होगा उतना 100% रिडम्पशन फाइन देना पड़ेगा, तो कन्वेंस छूटेगा। तो बेटा ये लर्न करके जाना, ये ट्रांजिट में सीज किया गया और आपको सीजर गुड्स रिलीज करवाना है तो पेनल्टी है। और ये अगर आपका गुड्स कॉन्फिस्केट हुआ होगा, कहीं से भी कॉन्फिस्केट हुआ होगा, आपके फैक्ट्री से कॉन्फिस्केट हुआ होगा, ओके ट्रांजिट में कॉन्फिस्केट हुआ होगा, या फिर आपका गुड्स जो है वेयर हाउस में कॉन्फिस्केट किया होगा कोई भी रीजन की वजह से, और कॉन्फिस्केटेड गुड्स आपको वापस करवाना है तो तब नाम यूज किया जाता है रिडम्पशन फाइन, पेनल्टी नहीं, तब नाम यूज किया जाता है रिडम्पशन फाइन। गुड्स को रिलीज करवाना है तो मैक्सिमम और मिनिमम इतना, और आपको कन्वेंस को रिलीज करवाना है तो वो सिचुएशन में आपकी जो फाइन होगी okay fine equals to tax payable on the goods being transported, मतलब जितना जो गुड्स जा रहा है उसका टैक्स जो है उतनी फाइन आपको देना पड़ेगा। नो नो डाउट कॉन्फिस्केशन में ओनरशिप गवर्नमेंट को ट्रांसफर हो जाती है ओके। और आपने अगर रिडेम्पशन पॉइंट विद इन 3 मंथ्स पे नहीं किया, अगर ये रिडेम्पशन फाइन का ऑप्शन नहीं लिया तो प्रॉपर ऑफिसर वो गुड्स और कन्वेंस डिस्पोज कर सकता है ओके। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने सेक्शन 129 और सेक्शन 130 के यहाँ पे देखे हैं ओके। तो ये था बेटा यहाँ पे ओके, दोनों सेक्शन बड़े इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ के जाना, इनकी पेनल्टीज और रिडेम्पशन फाइन याद करके जाना ओके। चलो यहाँ पे
पनिशमेंट फॉर अबव ऑफेंसेस। अब, अब हमने तो अभी तक पेनल्टी, कॉन्फिस्केशन ये लगाया सिविल प्रोसीडिंग की। अब हम आ जाते हैं क्रिमिनल प्रोसीडिंग में। आप ऊपर लिख सकते हो क्रिमिनल, मतलब क्रिमिनल प्रोसीडिंग आप लिख सकते हो। और चलिए अब, अब हम, हम जेल कब जा सकते हैं, देखिए ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे section 132 important, prosecution and imprisonment. Whoever commit or causes to commit or retain the benefits arising out of the following offences, मतलब जिसने ऑफेंसेस किए या फिर causes commit and retain the benefit, जो अभी आया ना ओके, यहाँ पे कंसल्टेंट जो ओके करवा रहा है या उसके बेनिफिट रिटेन कर रहा है, या अमेंडमेंट है इस बार की, जो करवा रहा है या उसके बेनिफिट रिटेन कर रहा है उसको भी हम जेल में डाल सकते हैं। तो देखो वो क्या कहते हैं यहाँ पे, अब कौन कौन से ऑफेंस जेल में जाएंगे, अब मैं आपको ये बताऊं क्या, 122 के ये 21 ऑफेंसेस पूरे जेल में नहीं डालते, इसमें से कुछ ऑफेंसेस आपको जेल में डालते हैं। इसलिए मैंने ये चार्ट को कैसे अरेंज किया, अगर 122 आपका बेस है 21 ऑफेंसेस का, 122 आपका बेस है 21 ऑफेंसेस का, तो इसमें से मैंने दो पार्ट किए, कौन से पनिश होते हैं ओके 132 में और कौन से पनिश नहीं होते, मतलब जिसकी जेल नहीं होगी। Following offences only subject to penalty. तो मैंने क्या किया, अभी मैं जब ये चार्ट बना रहा था मैंने टोटल 21 लिखे और दोनों को बाइफर्केट किए, कौन से ऑफेंसेस में हम जेल में जा सकते हैं और कौन से ऑफेंसेस से पेनल्टी लग सकती है। तो आ, आ, आपको 122 के सभी ऑफेंसेस याद हो गए तो फिर ये आसान हो जाएगा आपके लिए। तो अब देखो ये 122 में से कौन कौन से ऑफेंसेस में हम जेल में जाएंगे। पहला वो इनवॉइस बिल वाला, इनवॉइस बिल वाला में सप्लाई ऑफ गुड्स और services without issue of invoice in violation of law if intent to evade the payment of tax. ठीक है, तो अब देखो अगर आप कंपेयर करोगे, मैं एक ही कंपेयर करके दूंगा, बाद में आपने ध्यान से पढ़ना। जैसे इनवॉइस और बिल ऑफ सप्लाई में वन में दो ऑफेंसेस थे, विदाउट इश्यू ऑफ इनवॉइस और इनकरेक्ट और फॉल्स इनवॉइस। इनकरेक्ट और फॉल्स इनवॉइस होगा तो आप जेल नहीं जाओगे। ओके, इनकरेक्ट और फॉल्स इनवॉइस होगा तो जेल नहीं जाओगे। जेल यानी सीवियर ऑफेंस कब बोला जाएगा, जेल जाने लायक ऑफेंस कब बोला जाएगा, जब आपने विदाउट इश्यू ऑफ इनवॉइस दिया, with a intent to evade the payment of दिया, यानी पूरा फेक इनवॉइस दे दिया, तब आप जेल जा सकते हो। या इश्यू ऑफ इनवॉइस और bill of bill without supply of goods और service, violation of law leading to wrongful availment और utilization of ITC refund, very important. यानी आपने जो इनवॉइस दिया विदाउट सप्लाई, जिसके वजह से यानी आपने लॉ का वायलेशन तो किया, प्लस जिसके वजह से सामने वाले ने जिसके वजह से सामने वाले ने wrongful availment and utilization of ITC किया हो, तो वो सिचुएशन में आप जेल में जा सकते हो। ओके, तो ये भी बहुत जरूरी है साथ साथ में कि वो रॉन्गली अवेल या यूटिलाइज कर रहा है क्रेडिट आपके इनवॉइस पे, तो फिर आप जेल में जा सकते हो। ठीक है, तो आपने ऐसा फेक इनवॉइस दिया। दूसरा, कलेक्शन और पेमेंट में जेल जाने के लिए एक ही ऑफेंस है, यानी ऊपर में से अगर मैं एक ऑफेंस लूं तो कौन सा, collect any amount of tax but fails to pay to the government beyond a period of three months from the due date of payment. यानी वो टीडीएस टीसीएस में आप जेल में नहीं जाओगे। अगर आप कंपेयर करो तो टीडीएस टीसीएस वाले ऑफेंस में आप जेल में नहीं जाओगे। आप जो है कि आपने कोई भी टैक्स कलेक्ट किया कस्टमर से और वो जो टैक्स कलेक्ट किया वो गवर्नमेंट को तीन महीने के अंदर नहीं दिया तो आप जेल जा सकते हो। आईटीसी से related avail ITC using invoice bill referred, यानी ये रेसिपिएंट के लिए है कि आपने ऐसे आईटीसी यूज किए इनवॉइस और bill referred into above fraudulently avail input tax credit without invoice और बिल, ओके इनवॉइस और बिल, ओके तो आपने इनवॉइस न आते हुए बिल न आते हुए फ्रॉडुलेंटली, एक वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, फ्रॉडुलेंटली आपने आईटीसी लिया तो आप जेल जा सकते हो। कुछ फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज जैसे evade the payment of tax और fraudulently obtain the refund, okay not covered above, या फिर यहाँ पे documents records and information, falsify substitute financial records, produce fake account और डॉक्यूमेंट, फर्निश फॉल्स इंफॉर्मेशन और रिटर्न, तो आप जेल जाओगे। या अटेम्प्ट टू कमिट ऑफेंस, यानी हाँ ये इंपॉर्टेंट है, आपने अगर ऑफेंस नहीं हुआ होगा पर कोशिश की होगी, तो अगर ए टू ई में, अब वो ए टू ई में ध्यान से सुनिएगा, यानी ए ए टू ई में ये ऑफेंसेस आपके सक्सेसफुल नहीं हो पाए, पर आपने कोशिश की, तो कोशिश भी की तो आप जेल में जा सकते हो। अटेम्प्ट टू कमिट और abet the commission of any offences mention above, तो आप जेल में जा सकते हो। या फिर यहाँ पे tampering of documents, okay, tampering with destroy any material evidence, तो जेल में जा सकते हो। ऑफि-, हमारे ऑफिसर को रोका गया उसकी ड्यूटीज परफॉर्म करने के लिए, तो जेल में जा सकते हो। Fails to furnish info required under any law और सप्लाईज फॉल्स इंफॉर्मेशन, तो जेल में जा सकते हो। But, but if he has reason to believe that information supplied by him is true, then it, okay, it will not be treated as offence. मतलब क्या, इंफॉर्मेशन गलत गई, पर वो मेरे जानकारी में नहीं था कि वो गलत गई, मैं तो ये बिलीव कर रहा था कि वो सही है, मैं तो यही बिलीव कर रहा था कि वो सही है, पर गलत चले गई इंफॉर्मेशन। तो अगर तुम प्रूव कर देते हो कि वो इंफॉर्मेशन आप बिलीव कर रहे थे सही है, तो वो केस में आप जेल में नहीं जाओगे। अदरवाइज कोई भी फॉल्स इंफॉर्मेशन आपने दी तो जेल में जा सकते हो। Deal in goods liable to confiscation, मतलब ऐसा गुड्स जो लायबल टू कॉन्फिस्केशन था, यानी ये चार सिचुएशन लायबल टू कॉन्फिस्केशन, यानी 130 की ये पांच सिचुएशन, ओके, ये जो सिचुएशन है, इस ऐसा वाला गुड्स था, नॉन अकाउंटेड गुड्स था, सप्लाई आपने किया विद कॉन्ट्रावेंशन, तो उसमें डील करते हो, फिर वो डील करने वाला यहाँ पे ट्रांसपोर्टर हो, ओके, वेयर हाउस कीपर हो, देखो तो deal in supply goods which know और has reason to believe that liable to confiscation, may be acquiring the possession of good, transporting the goods, removing the good, depositing the goods, keeping, concealing, supplying या परचेसिंग, किसी भी वे में कोई भी बंदा, ओके, ऐसे गुड्स में उसने हेल्प किया जो लायबल टू कॉन्फिस्केशन थे, या सप्लाई ऑफ सर्विस जो पता था in contravention of provision of this act, उनको जेल हो जाएगा। और attempt to commit related to G to I, okay, G to I मतलब बेटा अब आप देखोगे तो ये जी टू आई ये ऑफेंस करने की कोशिश भी की तो आपको जो है यहाँ पे छोड़ा नहीं जाएगा और जेल किया जाएगा। अगेन आपको यहाँ पे इसको रीड करना पड़ेगा, पर ये अलग से लर्न करने की जरूरत नहीं है। अगर यहाँ पे वो 21 ऑफेंसेस याद हो जाए, उसमें से ये ऑफेंसेस पे जेल होगी। और मैंने ये जस्ट आपके जानकारी के लिए दिया कि ये जो ऑफेंसेस है यहाँ पे इसमें से पेनल्टी लगेगी। ये 122 को बेस लेके मैंने बाइफर्केट करके दिया है, इसलिए आपको ये दोनों अलग-अलग लर्न करने की जरूरत नहीं है, बस इतना लर्न कर लो कि कहाँ जेल हो सकती है, दैट्स इनफ। तो अगर आपका ये ऑफेंसेस होता है तो आपको हम जेल में डालेंगे। पनिशमेंट देखो कैसा होगा, punishment for above offences, above मतलब जो हमने देखे, okay, with previous sanction of commissioner, जिसके लिए वारंट लिया जाएगा कमिश्नर से। ऑफेंसेस देखो, tax evaded, ITC wrongly availed और यूटिलाइज और रिफंड, ओके, इससे रिलेटेड अगर आपकी अमाउंट 5 करोड़ से ज्यादा होगी तो 5 साल एंड विथ फाइन, यानी 5 साल की सजा हो सकती है आपको मैक्सिमम, साथ साथ में अरेस्ट फाइन, ये अलग और एक्स्ट्रा फाइन है, ये और एक एक्स्ट्रा फाइन है, अरेस्ट फाइन आपको लग सकती है। अगर ये अमाउंट ऑफ टैक्स या क्रेडिट या रिफंड 2 से 5 करोड़ के बीच में होगा, 2 से 5 करोड़ के बीच में होगा तो 3 साल की सजा एंड विथ फाइन, फाइन भी यानी आपको अरेस्ट फाइन लगेगी। और 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में होगा तो आपको 1 साल की सजा एंड विथ फाइन आपको लगेगा। ठीक है, तो ये स्लैब याद रखना पड़ेगा। दूसरा, a commit or abet to commission of offence under E1, H1 और G1। E1 मतलब कौन सा, तो यहां देखो ई वन मतलब ये वाला फॉल्सिफाई रिकॉर्ड, उसके बाद में वो क्या कहते हैं, E one H one, H one यानी कौन सा, ये हमारे ऑफिसर को तुमने परेशान किया, या फिर जी, जी, जी का वन, जी का वन यानी कौन सा, ये डॉक्यूमेंट के साथ टेम्परिंग किया। अगर ये ऑफेंस तुम कर सकते हो, करते हो तो यहाँ पे अमाउंट का तो सवाल ही नहीं, बस तुमने ये ऑफेंस किए तो आपको सजा जो होगी यहाँ पे छह महीने की और विद फाइन और विद बोथ, ये सजा तो आपको होके रहेगी, ठीक है। तो छह महीने की सजा है। और for second and every subsequent offence, second और, uh, सब्सिक्वेंट ऑफेंस यानी आपने दूसरी बार वो ऑफेंस किया तो फिर आपको ओके, फिर लिमिट नहीं देखी जाएगी, यानी रुपी वन का भी होगा, रुपी वन का भी होगा तो भी पांच साल एंड विद फाइन सजा की जाएगी। देखो यहाँ पे आपको बता देता हूँ, जो ये ई वन, एच वन और जी वन है ना, इसमें टैक्स नहीं होता है। आपने हमारे ऑफिसर को रोका, उसमें टैक्स का क्या सवाल है, ओके, या आपने जो डॉक्यूमेंट के साथ टेम्परिंग किया उसमें टैक्स इन्वॉल्व नहीं होता है, पर आपने ऑफेंस किया है, ओके, कुछ फॉल्सिफाई रिकॉर्ड देने के लिए, तो ऐसे केस में जहां टैक्स इन्वॉल्व है तो टैक्स की लिमिट दी है और उनकी जेल दी है। जहां टैक्स इन्वॉल्व नहीं है, स्पेशली ई वन, एच वन और जी वन, तो उसमें छह महीने की सजा तो आपको मिनिमम होके रहेगी, ठीक है। उसके बाद में सेकंड टाइम ऑफेंस किया हो और एक रुपया भी ऑफेंस किया हो तो पांच साल एंड विथ फाइन आपको लगेगा। अब नीचे क्या दिया देखो, imprisonment minimum six months in the absence of special and adequate reason to the contrary to be recorded by judgment of the court and court and extending, ये गलती से आया, and extending judgment of the court, मतलब क्या, ये जो ओके पांच साल और ये तीन साल की सजा है, ये अप टू है, यहां लिख दो up to, up to five years, मतलब पांच साल आपको डाल दिया जाएगा ऐसा नहीं, ओके, ये मैक्सिमम है, मैक्सिमम फाइव इयर्स। लेकिन अब नीचे वो क्या कहते हैं, ओके पांच साल, तीन साल या फिर ये एक साल, ये तो मैक्सिमम है, पर मिनिमम सजा आपको छह महीने की तो होके रहेगी जब तक कोई adequate reason contrary to be recorded in the judgment of court, मतलब कोई अगर एडिक्वेट रीजन नहीं होगा तो कम से कम छह महीने की सजा तो होके रहेगी आपको ये सिचुएशन में, यानी मैक्सिमम फाइव कम से कम छह, मैक्सिमम तीन कम से कम छह, मैक्सिमम एक साल कम से कम छह, और सेकंड टाइम ऑफेंस किया तो आप मैक्सिमम पांच कम से कम छह, छह महीने की सजा तो आपको होके रहेगी। पर आपका एडिक्वेट रीजन है, मतलब समझ लो जिसको हम अंदर डाल रहे हैं उसको दो बार हार्ट अटैक आ चुका है, वो कोर्ट में गया कि सर अगर मेरे को अंदर डाल देंगे तीसरी बार आ जाएगा, मैं जाऊंगा फिर देखो मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं, मैं वहां पे भूत बन के आऊंगा, यहाँ पे घोष बन के आऊंगा और सबको परेशान करूंगा, यानी कुछ एडुकेट रीजन है, डॉक्टर्स का सर्टिफिकेट है कि उसको आप नहीं डाल सकते जेल में, तो फिर उसकी सजा जो है छह महीने की भी माफ कर देंगे या थोड़ी कम कर देंगे। लेकिन यहाँ पे अगर एडुकेट रीजन नहीं है, जो कोर्ट रिकॉर्ड करेगा नहीं होगा, तो कम से कम छह महीने की सजा तो होगी। ये समझा क्या आपको बेटा? 132 समझा क्या? यस और नो? 132 समझा क्या आपको? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए अब आ जाते हैं कॉग्निजेंस एंड बिल।
कॉग्नाइजेबल एंड नॉन बेलेबल, ये वर्ड्स को थोड़ा ध्यान रखना। जब भी मैं आपको आगे कॉग्नाइजेबल कहूं मतलब नॉन बेलेबल, और नॉन कॉग्नाइजेबल मतलब बेलेबल। ओके, इन वर्ड्स को समझ लो सो दैट आगे का डिस्कशन समझना आसान होगा। ओके, देखिए भाई, जब भी जेल हो जाती है तो जेल होने के पहले मैं तो कोशिश करूंगा ना बेल मिले। ओके, पहले ही कोई सर, अरे सर कल वो जेल हो जाएगी मेरे को, या चांसेस है जेल होने के, मुझे बेल चाहिए, बेल मिल सकती है क्या? तो अब देखो वो क्या कहते हैं, पहले ये वर्डिंग्स को समझ लेते हैं, फिर जाएंगे बेल के लिए। तो देखो, mean serious category of offences where arrest can be done, okay, cognizable और नॉन बेलेबल, मतलब जिसका बेल नहीं मिलेगा, ऐसा ऑफेंस जिसका बेल नहीं मिलता है उसको कॉग्नाइजेबल कहते हैं, या फिर कॉग्नाइजेबल ऑफेंस हो गए तो आपको बेल नहीं मिलती है। तो देखो, mean serious category of offence where arrest can be done, पहले तो वो सीरियस कैटेगरी ऑफ ऑफेंसेस है जहां arrest can be done without a warrant and investigation with और विदाउट परमिशन ऑफ कोर्ट, मतलब जहां बिना वारंट के अरेस्ट कर लेंगे उसको कॉग्नाइजेबल ऑफेंस कहते हैं। ओके, तो मैं आगे पढ़ाऊंगा कि कौन से ऐसे ऑफेंस है जहां बिना वारंट के आपको सीधा अंदर डाल देंगे, कोई कमिश्नर से वारंट नहीं, पकड़ और डाल अंदर। ओके, ये आगे पढ़ाऊंगा मैं कब वो आपके ऑफेंस कॉग्नाइजेबल हो गए, और आपका इन्वेस्टिगेशन चालू कर देंगे, उसके लिए कोर्ट की परमिशन लेंगे नहीं लेंगे वो बात अलग, इन्वेस्टिगेशन दिया थप्पड़, बोल तूने क्या किया। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में उसको कहते हैं cognizable. Accused person shall not be automatically entitled to bail. However, court may order him to okay release on suitable bail. अब समझ लो, ओके, आप आपने कॉग्नाइजेबल ऑफेंस किया है जो मैं नीचे पड़ा होगा, लिया आपको पकड़ा और अंदर डाल दिया। ओके, आप बहुत बड़े आदमी हो, ओके, यहाँ पे तो भी लिया और अंदर डाल दिया और बैठा दिया एक चेयर पे, और आपके आजू बाजू घूम रहे, दे थप्पड़ मार के, बता तूने क्या किया, बता एविडेंस, वो कोर्ट वोर्ट जाने दे, बता यहाँ पे। इन शॉर्ट ओके, आपका लॉयर दौड़ते दौड़ते आया कि नहीं इसको बेल चाहिए, वो आपके ऑफिसर के पास इतनी पावर है, बेल वेल कुछ नहीं मिलेंगे, जाए यहाँ पे। ओके, यानी वो कॉग्नाइजेबल है, यहाँ ऑफिसर बेल नहीं देगा, ऑफिसर ने लॉयर को यहाँ पे जस्ट निकाल दिया, चल जाए यहाँ से, कोई बेल नहीं मिलेगी। तो ऐसे केस में बेल जो है, ओके, बेल के इनहेरेंट राइट्स नहीं होते। अब फिर वो लॉयर क्या करेगा, लॉयर जाएगा कोर्ट में, कोर्ट में बेल का रिक्वेस्ट करेगा। अब कोर्ट, उसने कोर्ट वाले ने दस दिन डेट, दस दिन के बाद उसकी हियरिंग दी, तब तक दस दिन ये अंदर बैठा रहेगा। ओके, दस दिन अंदर बैठा रहेगा। वो आपने अभी सुशांत सिंह रिया वगैरह का केस देखा होगा, सुना होगा। ओके, बिना बेल सीधा अंदर जाओ कोर्ट में बेल मांगने के लिए, तो उसको कहते हैं कॉग्नाइजेबल। यस और नो, ये समझा क्या? और नॉन कॉग्नाइजेबल यानी बेलेबल, नॉन कॉग्नाइजेबल यानी बेलेबल होते हैं, मतलब आपके खुद राइट्स होते हैं बेल लेने के। आपका ओके, अगर एडवोकेट आता है और वो जो भी बेल की कंडीशंस है, सिक्योरिटी है, वो पूरी करता है, तो ऑफिसर को बेल देना ही पड़ता है। यानी ऑफिसर वहां पे डिसाइड कर सकता है बेल देना, यानी कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं, ऑफिसर खुद होकर उसका बेल दे सकता है। तो उसको कहते हैं नॉन कॉग्नाइजेबल। उल्टा है, बिल्कुल उल्टा है, वर्ड को ध्यान रखना। कॉग्नाइजेबल है मतलब सीवियर है तो उसकी बेल नहीं, और नॉन कॉग्नाइजेबल है मतलब इतने सीरियस सीरियस नहीं है, उसकी बेल ऑफिसर ही दे देगा, उसकी बेल ऑफिसर ही दे देगा, कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं है। तो ये means relatively less serious offences where accused not be arrested without a warrant and investigation can not be initiated without court order. मतलब ऐसा ऑफेंस कि वारंट के बिना पकड़ा नहीं जा सकता है और इन्वेस्टिगेशन करना है उस बंदे की तो कोर्ट का ऑर्डर चाहिए, कोर्ट का ऑर्डर चाहिए। नेक्स्ट, Accused shall be offered to be released on bail upon his arrest by police or court informing about his right to be released. मतलब खुद पुलिस या ऑफिसर ही रिलीज कर देगा या कोर्ट से भी रिलीज इमीडिएट आ जाएगा, उसको हम कहते हैं नॉन कॉग्नाइजेबल। चलिए तो भाई अब आपको जेल हो गई, ओके जेल हो गई तो दो बातें होगी, क्या मुझे बेल मिल सकती है, ओके, और क्या मैं अपनी जेल को कंपाउंडिंग कर सकता हूँ क्या? कंपाउंडिंग यानी यार अंदर मत डाल, मेरे पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, ओके तुझे क्या चाहिए, ओके ले ले, पर अंदर मत डाल, ओके और माँ बीच में मत लाना बस, ओके तुझे क्या चाहिए, उसको कहते हैं कंपाउंडिंग। ओके तो ये बड़ा काम है, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कॉग्नाइजेंस ऑफ ऑफेंस, हाँ ये जरूरी है। कॉग्नाइजेंस मतलब कहाँ मैं आ, पहली बेल ले सकता हूँ अरेस्ट होने के, पुलिस से ही बेल ले सकता हूँ, कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं है। ओके देखो cognizable and non bailable, okay cognizable and non bailable offences related to above A to C, A to C मतलब इसमें आ जाओ, ए बी और सी, इनवॉइस का ऑफेंस, कलेक्शन का ऑफेंस और आईटीसी का। इसको तो बहुत सीवियर रखा है हर जगह, हर जगह बहुत सीवियर रखा है, क्योंकि फेक इनवॉइसेस और फेक आईटीसी के स्कैम और नहीं, नहीं पे करने के, ये ना गवर्नमेंट इसमें सुनती नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं सुनती है। तो अगर ए टू सी के ऑफेंस हो गए जो 132 में दिए हैं, where amount of tax evaded और amount of ITC wrongly availed या refund wrongly taken exceeds 5 crore, यानी आपका टैक्स इवेजन आईटीसी या फिर रॉन्गली ये 5 करोड़ के ऊपर होगा तो फिर वो कॉग्नाइजेबल माना जाएगा, सीवियर माना जाएगा, उसकी बेल ऑफिसर नहीं दे सकता, उसकी बेल कोर्ट से लाओ, तब तक तो आपको इन्वेस्टिगेशन में बहुत परेशान कर देंगे, कोर्ट से लाओ, उसका जुडिशियल मैजिस्ट्रेट ही बेल दे सकता है, ओके ऑफिसर नहीं दे सकता है, ओके उसको कहते हैं हम कॉग्नाइजेबल। और बाकी सब offences non cognizable. Other offences, offences related to above A to C, other में कौन से आएंगे, तो वो जो ऊपर ए टू सी है जिसका अमाउंट 5 करोड़ के नीचे है या 5 करोड़ है, और बाकी डी टू जे के इरिस्पेक्टिव ऑफ अमाउंट इन्वॉल्व, वो ऑफेंस नॉन कॉग्नाइजेबल बोले जाएंगे, जहां arrest person shall be release on bail by AC और डीसी, मतलब assistant commissioner, deputy commissioner release कर सकता है। ओके ये ये समझा क्या बेटा कॉग्नाइजेबल एंड नॉन कॉग्नाइजेबल? बहुत इजी चैप्टर है, यानी आपने कभी लाइफ में नहीं भी पढ़ा होगा तो भी इजी चैप्टर है चार्ट के थ्रू, समझा क्या? वेरी गुड वेरी गुड, चलो बढ़िया। अब compounding, compounding of offences section 138, ये ये थोड़ा समझने की कोशिश करना। कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेस से मतलब ये कि भाई मेरे को अंदर मत डाल, क्या पैसा चाहिए, अ- अरे मैं बाकी सब पेनल्टी दे रहा हूँ, इंटरेस्ट दे रहा हूँ, मैं फाइन दे रहा हूँ, सब कुछ दे रहा हूँ, और मुझे अरेस्ट मत कर, उसका भी पैसा देता हूँ, सब ले ले, मुझे लूट के लेके जा, जो भी है लूट के लेके जा, मेरे पास बहुत पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, ओके यहाँ पे सब कुछ है, तो अरेस्ट न होने का पैसा दे दे भाई, क्योंकि ये इकोनॉमिकल लॉ है, ये हर बार पैसा मांगता है, पैसा दे पैसा दे पैसा दे, गुड्स छुड़ाने का पैसा दे, ओके तुझे अपने आप को छुड़ाने का पैसा दे, तो कम उसको कहते हैं हम कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेस। वो देखो क्या है, कंपाउंडिंग मींस ग्रांटिंग इम्यूनिटी, हम अंडरलाइन करना, granting immunity from the prosecution on payment of prescribe amount, यानी जो आपके अगेंस्ट में ऊपर दी गया प्रोसिक्यूशन है उससे अगर आपको इम्यूनिटी लेना है, रियायत लेना है, तो आपको एक प्रिस्क्राइब अमाउंट देनी पड़ेगी, तो आपको अरेस्ट नहीं किया जाएगा, अरेस्ट नहीं किया जाएगा। सो, अब देखो, एनी ऑफेंस में भी कंपाउंडेड बाय कमिश्नर, इधर कोई भी ऑफेंस होगा तो वो कंपाउंड हो सकता है, पैसा दो तो कुछ भी हो सकता है, पैसा चाहिए तो कुछ भी हो सकता है। इधर बिफोर और after institution of prosecution, upon payment of compounding amount. ये बिफोर मतलब प्रोसिक्यूशन आपके अगेंस्ट में हो गया हो, शायद आप अरेस्ट हो गए हो तभी कंपाउंडिंग हो सकता है, या अरेस्ट होने के पहले भी कंपाउंडिंग हो सकता है। And upon payment of compounding amount, okay, आपको कंपाउंडिंग अमाउंट पे करने के बाद आपको छुड़ा दिया जाएगा, ठीक है। वैसे तो मैंने पहले लाइन में कहा एनी ऑफेंस कंपाउंड हो सकता है, पर ये जो नॉन कंपाउंडिंग है कुछ केस में फिर गवर्नमेंट ने एक एक्सेप्शन भी डाले, पहले एक्सेप्शन ले लेता हूं, पहले तो एनी ऑफेंस कंपाउंड हो सकता है, फिर एक्सेप्शन डाल दिया उन्होंने, और सेकंड कंपाउंडिंग, कंपाउंडिंग, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा ये चार अच्छे से पढ़ के जाना, कभी एग्जाम में आ गया तो यहाँ बहुत से स्टूडेंट आंसर नहीं लिख पाते हैं, और तुमने बॉस लिख लिया ना तो वो एक ही अलग ही इंप्रेशन क्रिएट हो जाता है, एक अलग ही लेवल आ जाती है। ओके, ऐसे जो चैप्टर्स जहां मैक्सिमम स्टूडेंट नहीं लिख पाते वहां लिख देना बॉस, मजा आ जाता है, ठीक है। तो देखो, following offences are compounded once earlier, मतलब अगर नीचे हम एक दो दो टाइप के ऑफेंस दे रहे हैं आपको, ये अगर इसके पहले आपने कंपाउंडिंग कर ली होगी तो दोबारा नहीं यार, दोबारा फिर क्यों, ऑब्वियस है बेटा, दोबारा क्यों। कौन से offence relating to A to F above 132, 132 में ए टू एफ में मतलब invoice related, collection related, ITC related, fraudulent activities related, और यहाँ पे डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड्स और attempt to commit then offence, ऊपर दिए गए ए टू एफ से रिलेटेड ऑफेंस है और ऑलरेडी आपने इसके पहले कंपाउंड किए हुए हैं। पहली बार तो सबको कोई भी ऑफेंस कंपाउंड हो सकता है, पर आपने ऑलरेडी पहले कर लिए है तो फिर अब दोबारा आपका कंपाउंडिंग नहीं होगा। बेटा तू जेल जाएगा मतलब जाएगा, अभी तक तू सुधरा नहीं है। दूसरा ऑफेंस रिलेटेड टू यहाँ पे I to J where value of supply exceeding 1 crore. Okay, अब आई टू जे मतलब कौन सा, ये जो है आई टू जे, ये दो ऑफेंसेस, ये दो offences, okay, attempt to commit और ये ये दो ऑफेंसेस हो गए। और इसमें सेकंड टाइम, अब ध्यान सुनना, इसमें सेकंड टाइम वैल्यू 1 करोड़ से ज्यादा हुई है। अब देखो एक एक लाइन सुनो, ए टू जे वाले, I to J, I I and J वाला ऑफेंस जो एक बार पहले कंपाउंड हो चुका था, मतलब पहले एक बार इम्यूनिटी मिल चुकी थी, पर उसके बाद में वापस आप पकड़े गए, सेकंड टाइम पकड़े वक्त अगर वैल्यू 1 करोड़ के ऊपर होगी तो फिर कंपाउंडिंग नहीं होगा, जेल जाओगे। लेकिन वैल्यू 1 करोड़ के नीचे होगी तो अभी भी सेकंड टाइम भी आपको कंपाउंडिंग किया जाएगा, सेकंड टाइम भी कंपाउंडिंग किया जाएगा। ये मेरी बात समझे क्या, बताओ, ये ये समझे क्या आप?
Very good, very good बेटा, आसान हो रहा है, आसान हो रहा है समझने में, वेरी गुड। चलो ये, ये आप कंपाउंडिंग नहीं कर सकते, कंपाउंडिंग नहीं कर सकते मतलब जेल जाओगे आप। आप पैसा, अब आपके पास पैसा हो कुछ भी हो, अब, अब बात पैसों से नहीं होगी, अब तो जेल जाएगा बेटा, हर चीज पैसा नहीं खरीद सकता आप, ठीक है। Next offence which is also an offence under any other law, हाँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कोई ऑफेंस किया, लगे समझ लो नारकोटिक्स वगैरह है और आपने ऑफेंस ओके किया है <clears throat> और वो दूसरे कोई अदर एक्ट का ऑफेंस होगा तो फिर हम नहीं बचा सकते जेल से। अरे सर मेरे पास बहुत पैसा है, नहीं सॉरी, हर चीज अब पैसे से नहीं खरीदी जा सकती, क्योंकि तेरे को यहाँ पे जेल हो रही है और दूसरे एक्ट में जेल हो रही है, दूसरे एक्ट में यानी क्रिमिनल कोड में, नारकोटिक्स में जेल हो रही है, ओके तो तू अब तो जेल जाएगा, सॉरी ओके सर पैसा, सॉरी जाओ, कंपाउंडिंग नहीं हो सकता। Next, person convicted for an offence by court, court ने अगर तुझे जेल दी होगी तो उसमें सॉरी हम कुछ नहीं कर सकते सर पैसा, अरे पैसा नहीं, no but shut, only cut to cut, जाओ अंदर, बट ओके तो अंदर जाना पड़ेगा। और person accused by committing an offence under G and H, G and H obstruct prevent any officer in discharge of his duty, tampering with destroy any material evidence or fails to, this offence cannot be compounded even though made first time. अगर तुमने हमारे ऑफिसर को परेशान किया या डॉक्यूमेंट के साथ टेम्परिंग किया या इंफॉर्मेशन नहीं दी, हमारे साथ तुमने ये गड़बड़ की, इतना इतना तुम्हारी हिम्मत, अरे अब तुझे तो पैसा हो या कुछ भी हो, हम तुम्हें ये कंपाउंडिंग करने नहीं देंगे, चलो जाए यहां से। हमारे साथ ओके, हमारे ऑफिसर को गन बताता है, हमारे साथ डॉक्यूमेंट टेम्परिंग करके देता है, गलत इंफॉर्मेशन देता है, बेटा तू तो अंदर जाएगा चाहे कुछ भी हो जाए। ये समझा गया? तो ये लर्न करके जाना लिस्ट, कहाँ कंपाउंडिंग नहीं हो सकती, कहाँ कंपाउंडिंग नहीं हो सकती। ये ए टू एफ वाले ऑफेंस हो गए तो सेकंड टाइम नहीं हो गए, आई जे के ऑफेंस हो गए तो वैल्यू एक करोड़ के ऊपर सेकंड टाइम होगी तो नहीं होगे, अदर लॉ के ऑफेंस हो गए तो नहीं होगे, कोर्ट ने अगर कन्विक्ट किया होगा तो नहीं होगा, और हमें परेशान किया होगा तो तुझे फर्स्ट टाइम क्यों ना हो तुझे कंपाउंडिंग नहीं करने देंगे। ओके, पैसा मत दिखा हमको कि भाई हर जगह पैसा नहीं चलता है। उसके बाद में कंपाउंडिंग, अदर ऑफेंसेस आपके, इसके अलावा बाकी सब ऑफेंसेस फिर फर्स्ट टाइम हो या फिर फर्स्ट टाइम हो या फिर एक करोड़ से कम वाला ऑफेंस हो तो आपका कंपाउंडिंग हो सकता है। Okay, monetary limit of compounding amount allowed only after payment of tax. हाँ, ये जो मोनेटरी, ये देखो आपको टैक्स तो देना ही पड़ेगा, इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा, पेनल्टी तो देनी पड़ेगी। In addition to that, in addition to that आपको कंपाउंडिंग अमाउंट देनी पड़ेगी। ये कंपाउंडिंग अमाउंट है, और कितनी, हायर ऑफ द फॉलोइंग टेन थाउजेंड या fifty percent of tax involve. Okay, ये मिनिमम लिमिट है, और मैक्सिमम तीस हजार या एक सौ एक सौ पचास परसेंट ऑफ टैक्स इन्वॉल्व। समझ लो, पहले मिनिमम दस हजार और मैक्सिमम तीस हजार, या फिर यस, ओके, सुनो सुनो सुनो, ये जो है मिनिमम दस हजार मैक्सिमम तीस हजार, या फिर आपका टैक्स इससे ज्यादा है तो पचास परसेंट से लेके एक सौ पचास percent of tax in between officer कितना भी आपके अगेंस्ट में यहाँ पे कंपाउंडिंग अमाउंट लगा सकता है, कितना भी, पचास परसेंट से एक सौ पचास परसेंट ऑफ टैक्स, ओके, मिनिमम इतना, maximum in between officer decide करेगा कि कितना लगा है। ओके, ये था यहाँ पे जहां तक देखा है कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेस। ओके ओके, बाकी तो आप पढ़ सकते हो, पर ये हमने कंपाउंडिंग देखा। अब आपका एक सवाल आएगा, ये जो ऑफेंस है ये अपने आप को छुड़ाने का पैसा है, अपने आप को छुड़ाने का पैसा है, और ये जो वन थर्टी में है कॉन्फिस्केशन और रिडम्पशन फाइन, ये गुड्स को छुड़ाने का पैसा है, ये रिडम्पशन फाइन गुड्स को छुड़ाने का पैसा है, और ये जो है ये अपने आप को छुड़ाने का पैसा है। मतलब अगर आपको एक स्ट्रक्चर बताओ तो पेनल्टी जो लगी, सुनिए, पेनल्टी जो लगी वो तो आपको पनिशमेंट है, पेनल्टी जो लगी वो पनिशमेंट है, वो तो लगनी है क्योंकि आपने धोखा किया हमारे साथ, वो धोखा करने का पैसा है, वो है पेनल्टी। उसके बाद में ये जो है वन थर्टी में कॉन्फिस्केशन फाइन, आपका गुड्स छुड़ाना है उसका पैसा है, गुड्स को छुड़ाने का पैसा, धोखा करने का पैसा तो लग गया, ये तो गुड्स वापस लेना है उसका पैसा है। और ये जो है कंपाउंडिंग, ये तो तुमको बचाने का पैसा है। तीनों अलग अलग पैसा है। ये समझा क्या? ये समझा क्या आपको? एक धोखा करने का पैसा है, ओके, एक गुड्स छुड़ाने का पैसा है, और एक अपने आप को छुड़ाने का पैसा है, अपने आप को छुड़ाने का पैसा है। समझा होगा तो जोर से बोलो हाँ। बस गवर्नमेंट कहती है पैसा पैसा पैसा, ठीक है, ये बाकी तो आप पढ़ सकते हो। ओके, यहाँ पे और देखो इसमें क्या है, वन थर्टी टू की प्रोसीडिंग तो आपका सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर के थ्रू भी लगी होगी तो भी वन थर्टी टू लगेगा। ओके, और ये जो वन थर्टी टू लगेगा आपको सेवेंटी टू, ये जो वन थर्टी टू लगेगा इसमें फिर आपको छुड़ाने का पैसा तो लगना ही है, यानी यहाँ की पेनल्टी देनी पड़ेगी, और फिर वन थर्टी टू की प्रोसीडिंग के आगे कंपाउंडिंग भी होगा, तो आपको छुड़ाने का पैसा उसको देना है, ठीक है। तो वन थर्टी टू तो दोनों केस में लगेगा, सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर हो या अदर देन दैट हो, आपको प्रोसीडिंग लगेगा। बॉस ये मैंने पूरी कोशिश की है, आपको पूरा पहले पेज पे पूरा फ्लो बताया, दूसरे पेज पे हमने पेनल्टीज और अलग-अलग प्रोसीडिंग के तहत कैसी एक्शन होती और जेल में जाने के बाद बेल और कंपाउंडिंग कैसे होगा, ये हमने यहाँ पे देखा। तो आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। थोड़ा रिवीजन तो चाहिए, फ्रीक्वेंट रिवीजन चाहिए, आपको ये हार्ड नहीं लगा होगा, फ्लो आपको समझ में आ गया, सिर्फ आपको वो सिचुएशन याद रखनी है। तो सिचुएशन से याद रखने के लिए तो फ्रीक्वेंट रिवीजन लगेगी, बाकी आपको फ्लो तो अच्छे से समझ में आ गया। सही कह रहा हूं ना मैं? फ्लो अच्छे से समझ में आ गया आपको। गलती करने पे छोड़ेगी नहीं गवर्नमेंट, बिल्कुल सही कर रहे हो आपको। गलती करने पे टैक्स, दुला, interest, penalty, redemption fine, compounding, ये बारह थी, ठीक है। चलो, तो ये था हमारा यहाँ पे डिस्कशन जो हमने ये regarding to offence and prosecution किया।